नमस्कार दोस्तों, stariq में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद है कि आप बहुत अच्छे होंगे। लेके हाजिर हूं आप सभी के लिए 1 अक्टूबर 2020 से लेके 31 अक्टूबर 2020 तक के इंपॉर्टेंट हरियाणा के करंट अफेयर। काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट ये सेशन होता है प्यारे बच्चों, क्योंकि मंथली करंट अफेयर के अंदर वही क्वेश्चन फिर आगे बचते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। फिल्टर किया हुआ ये वीडियो होता है। इस वीडियो को प्लीज़ आप मैक्सिमम शेयर ज़रूर कीजिएगा। आज सर कितने क्वेश्चन पढ़ेंगे हम इसके अंदर, तो टोटल 111 क्वेश्चन जो है हम लोग पढ़ेंगे। मुझे 111 ही अच्छे लगे थे, ऐसा कुछ नहीं है कि मैंने सोच समझ के 111 बनाए हैं, ये तो रैंडमली संयोग ही ऐसा बैठा कि 111 हो गए। मैं तो पूरे एक तारीख से लगा था, जो जो मुझे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे मैं उन्हीं को फिल्टर करता गया करता गया और फाइनली जब काउंटिंग की तो 111 निकल के आए। तो खैर ये तो संयोग बना, लेकिन इन्हीं 111 क्वेश्चन को आप लोग अच्छे से समझिएगा, पढ़िएगा। लास्ट में प्लीज आप अपना नंबर जरूर बताइएगा कि आपके नंबर कितने आए हैं, टोटल 111 में से कितने आप लोगों ने नंबर हासिल किए हैं। ऑफलाइन कमेंट करके ये जरूर बताइएगा। तो मेरा ध्यान पूरा पूरा जो है फिलहाल इस पर फोकस रहेगा। मैं इसको एक लयबद्ध तरीके से आपको समझाने का प्रयास करूंगा। आप सभी के कमेंट का जवाब जो है मैं आपको बाद में ही दे पाऊंगा, अभी मैं रेगुलर होकर आप लोगों को पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करता हूं मैं। अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाए गए इस लेक्चर का या मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का पीडीएफ फाइल अगर चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल stariq पीडीएफ को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। अगर आप डेली क्विज देना चाहते हैं तो मेरा टेलीग्राम ग्रुप भी है stariq क्विज, आप इसे भी ज्वाइन कर लेना। आप इन वीडियोस को यूट्यूब के अलावा फेसबुक पे भी देख सकते हैं। फेसबुक का एक मेरा पेज है, उस पेज का नाम भी आपका stariq Education है। अगर आप फेसबुक चलाते हैं तो मेरे इस पेज को जरूर लाइक कीजिएगा। और 1 नवंबर से आप लोग हर रोज रेगुलर, ठीक है, शाम के टाइम में फेसबुक पेज पे भी haryana current affair की वीडियो देख सकते हैं। यूट्यूब पे तो खैर हर रोज अवेलेबल रहेगी रहेगी, लेकिन फेसबुक पेज पे भी अवेलेबल रहेगी। अगर आप चाहते हैं तो वहां पे भी देख सकते हैं। अपने दोस्तों को शेयर भी कीजिएगा इस फेसबुक पेज को। आगे बढ़ता हूं और आज का पहला क्वेश्चन हमें पढ़ना क्या होगा, हरियाणा का नया मुख्य सचिव किसे बनाया गया है। तो खैर आप लोगों के आंसर जो है साथ के साथ आ जाने चाहिए सभी के, ठीक है। Who has been appointed as the new chief secretary of Haryana, तो ए ऑप्शन यहां पे क्या है राजीव अरोड़ा, बी ऑप्शन है विजयवर्धन, सी ऑप्शन है सुनील गुलाटी और डी ऑप्शन है दिग्विजय सिंह। इस क्वेश्चन का सही आंसर है प्यारे बच्चों विजयवर्धन। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है विजयवर्धन। अब देखिएगा क्या, हरियाणा राज्य की मुख्य सचिव पहले कौन थी, इनका नाम था केशनी आनंद अरोड़ा, ठीक है, केशनी आनंद अरोड़ा। लेकिन अभी तो रिसेंटली वो रिटायर हो गई है, तो उनकी जगह पे जो है बने हैं कौन, विजयवर्धन बने हैं हरियाणा राज्य के नए मुख्य सचिव।
अच्छा, राजीव अरोड़ा का भी एक नाम आपको याद रखना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। राजीव अरोड़ा साहब जो है ना, ये हरियाणा के नए गृह सचिव बने हैं, ठीक है। तो ये बात भी आपसे पूछी जा सकती है कि हरियाणा के नए गृह सचिव कौन बने हैं, तो राजीव अरोड़ा बने हैं। और विजयवर्धन अब तक गृह विभाग के मुख्य सचिव थे, लेकिन अब मुख्य सचिव बन गए हैं। अच्छा, केसनी आनंद अरोड़ा जो है ना, वो उन्नीस सौ तिरासी बैच की आईएएस है, ठीक है। और विजयवर्धन जो है वो कौन से बैच के हैं, तो विजयवर्धन है उन्नीस सौ पिचासी बैच के, यानी कि 1985 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। विजयवर्धन की सर रिटायरमेंट कब होगी, तो इनकी रिटायरमेंट प्यारे बच्चों होगी 30 नवंबर को 2021 के अंदर, अगले साल लगभग आप मान लीजिएगा कि एक साल एक महीना बाकी है इनकी रिटायरमेंट को। इस प्रकार 14 माह तक मुख्य सचिव के पद पे ये रह सकते हैं, ठीक है। अच्छा जी, दूसरी बात यह है कि 5 महीने पहले 30 अप्रैल को विजयवर्धन को गृह सचिव का कार्यभार दिया गया था, लेकिन अभी इन्हें एक मुख्य सचिव का पद दे दिया गया है। इतनी बात आप याद कर लीजिएगा। अच्छा जी, तो इतनी बात आपको याद रहेगी ना, तो आगे बढ़ लूं मैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, अगला क्वेश्चन हमारा ये है कि हरियाणा में कौन सी कक्षा तक की छात्राओं को सैनिटरी नैपकिन्स बांटने का फैसला किया गया है। काफ़ी हद तक अच्छी बात है ये, और थोड़ा सा समाज को मैं चाहता हूं कि आगे बढ़ना चाहिए, ऐसी सोच से थोड़ा परे हटना चाहिए, क्योंकि हाइजेनिक थिंग्स बहुत अच्छी चीज़ होती है और हरियाणा सरकार ऐसा कर रही है। इससे पहले ये इसकी शुरुआत कहिएगा आप लोग केरल सरकार के द्वारा की गई थी, ठीक है। हरियाणा सरकार क्या करेगी, छठवीं से लेकर बारहवीं तक की जितनी भी कन्याएं हैं, छठवीं से बारहवीं तक, यानी कि डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, छठवीं तक की बारहवीं तक की जितनी भी लड़कियां हैं उनको सैनिटरी नैपकिन्स जो है वो बांटे जाएंगे। तो और ये घोषणा जो है वो की है हरियाणा राज्य के जितने भी आपके नोडल ऑफिसर्स हैं उन सभी को ये घोषणा करवा दी गई है उनके थ्रू स्कूल्स के अंदर, ठीक है। तो और ये नैपकिन्स बांटने के लिए एक महिला नोडल ऑफिसर है, उनको नियुक्त किया जाएगा, उनके जिम्मे सौंपे जाएगा ये वाला काम। खैर आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, हरियाणा में कब से मिठाइयों की ट्रे पे बेस्ट बिफोर की तिथि लिखना अनिवार्य होगा। बहुत अच्छी बात है। देखिए क्या होता है कि हम लोग बाकी चीज़ें लेके आते हैं, मान लेते हैं एग्जांपल से बात करता हूं मैं कि हम लोग मैगी लेके आए मार्केट से, या हम लोग कोई टेबलेट्स भी लेके आते हैं मेडिकल से, तो उस पर क्या होता है कि एक्सपायरी डेट लिखी होती है कि भाई ये कब तक एक्सपायर होगी या ये कब तक यूज़ होगा। जैसे हम लोग मान लेते हैं दूध ही लेके आते हैं, ठीक है, तो दूध के ऊपर भी लिखा होता है कि ये कब तक के लिए यूज़ होगा, पनीर पर भी लिखा होता है। लेकिन मिठाइयों पे अब तक क्या होता था, ऐसा कुछ नहीं होता। हम लोग मान लेते हैं गुलाब जामुन लेके आए तो हमें नहीं पता कि गुलाब जामुन आज सुबह बनाए थे उसने या छः दिन पहले बनाए थे, अब वो पता नहीं डीप फ्रीजर में रख के कब के बने पड़े हों, हमें तो नहीं पता। और तो अब क्या होगा, ये स्वास्थ्य अभी ऐसे क्या होता है कि बहुत अगर कोई पुरानी मिठाई हो जाती है, बूंदी है या कुछ भी मिठाई है, तो उनसे शरीर को नुकसान होना तो देखो लाजमी है, बासी चीज़ खाएंगे तो नुकसान तो खैर होगा ही होगा, इसमें तो खैर दो राय नहीं है। तो अब क्या होगा, फ्रेश चीज़ें कैसे खा पाएं, इसके लिए सरकार ने कदम उठाया और उन पे क्या है कि बेस्ट बिफोर, कब तक इन्हें यूज किया जा सकता है, ये उस पे लिखना अनिवार्य कर दिया गया है। और कब से, एक अक्टूबर 2020 से जो है उन पे लिखना अनिवार्य कर दिया है। ये घोषणा किसने की है, भारतीय खाद्य सुरक्षा एवं मानक प्राधिकरण जो है इसके द्वारा निर्देश जारी किए गए हैं, तो स्वास्थ्य को मद्देनजर रखते हुए, ठीक है। और एक बात और है, यहाँ मिठाई वाले क्या करते हैं कि सरसों के तेल की मिलावट करते हैं, वो मिलावट भी नहीं होनी चाहिए मिठाइयों के अंदर। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा के किस जिले में विषैली गैसों से जैव ईंधन एथेनॉल बनाया जाएगा। विषैली गैस, अब सर विषैली गैस कौन सी होती है, देखिएगा फिलहाल के लिए तो मैं आपको बताता हूं, सबसे विषैली गैस जो आपको हमारे इस वातावरण में ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ाने का काम कर रही है, जिसका नाम है कार्बन डाइऑक्साइड CO2। अब क्या होता है कि तकरीबन तकरीबन हर साल 10 लाख टन कार्बन डाइऑक्साइड होती है जो हमारे इस एटमॉस्फेयर यानी कि जो वातावरण होता है इस वातावरण के अंदर घुल जाती है। इससे क्या हो रहा है, इससे धीरे धीरे ग्लोबल वार्मिंग बढ़ रही है। तो पानीपत की जो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन है, ठीक है, आईओसी जो है, वो क्या करेगी, वो बेसिकली जैव ईंधन से एथेनॉल बनाई जाएगी, इन गैसों से ही एथेनॉल बनाया जाएगा। इसमें एक बहुत बड़ा बेनिफिट होगा, किस प्रकार का, वातावरण का तो बेनिफिट होगा ही होगा, ठीक है, के साथ में जो है ये गैस आपकी यहाँ से जो एथेनॉल बनेगा उसको पेट्रोल में मिलाया जा सकता है, पेट्रोल में डीजल में मिलाया जा सकता है, पॉलिस्टर बनाया जा सकता है उसका। तो ये एक बहुत बड़ी अच्छी बात हो जाएगी। हालांकि गन्ने और पराली वगैरह इनसे तो एथेनॉल बनाया जा ही रहा है, लेकिन ये एक इंपॉर्टेंट बात होगी, ठीक है। और तकरीबन 7.26 करोड़ लीटर जैव ईंधन, 18 करोड़ लीटर क्रूड ऑयल का एक विकल्प बन जाएगा। तो एक बहुत बहुत अच्छी बात होगी। ऐसा कर कौन रहा है, ऐसा कर रही है पानीपत रिफाइनरी, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखनी है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से, ठीक है। अच्छा, जिक्र पानीपत का हुआ है तो पानीपत सबसे ज्यादा फेमस किसके लिए है? अपने तीन युद्धों के लिए जो है वो बहुत ज्यादा फेमस है। तीन युद्ध कौन कौन से थे? पानीपत का पहला युद्ध हुआ था 1526 के अंदर, किस किस के बीच में? इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच में, जिसमें बाबर जो है वो जीत गया था और लोदी वंश का खात्मा हुआ था। दूसरा जो युद्ध था आपका वो कब था? वो था आपका 1556 में। इसमें जीत किसकी हुई थी? इसमें जीत हुई थी अकबर की हुई थी। हारा कौन था इसके अंदर? हारा इसके अंदर हेमू था, ठीक है, हेमू एकमात्र हिंदू शासक था ये मुगल काल के दौरान। हालांकि ट्रेजेडी हुई थी एक, यूं कहिएगा एक्सीडेंट हुआ था, इनकी आंख में तीर लग गया था गलती से और ये बेहोश हो गए थे, ठीक है। तो मतलब जो है ये यूं कहिएगा आप लोग अकबर जीत गया, बैरम खां जो है इसे हेमू को पकड़ के ले, हालांकि अकबर की तरफ से बैरम खां ने ही युद्ध वो लड़ा था, बैरम खां की अगुवाई में ही हुआ था सब कुछ।
अगर वो आंख में तीर ना लगता तो ये ताजमहल और ये कपूत औलाद औरंगजेब और ये तो इंडिया में आने का कोई चांस ही नहीं था। उसके बाद में तीसरा जो युद्ध था वो था 1761 का। अब 1761 में अहमद शाह अब्दाली और मराठों के बीच में था, जहां मराठे हार गए थे। और एक काला अंब नामक जगह है, वो भी पानीपत के अंदर ही है। तो ये बातें आपको याद रखनी है इस वाले पर्टिकुलर क्वेश्चन से, ठीक है बच्चा। तो चलिएगा आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा कि पोषण माह में 2.48 करोड़ रजिस्ट्रेशन के साथ हरियाणा देश में कौन से स्थान पे है? पोषण माह के रजिस्ट्रेशन 2.48 करोड़ के अंदर में जो है हरियाणा 10वें स्थान पे है, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अच्छा, हरियाणा 10वें स्थान पे है, इसका मतलब क्या? देखिएगा देश भर में, पूरे देश के अंदर सितंबर को पोषण माह के रूप में मनाया गया था। तो ये तो एक क्वेश्चन हो गया आपका ये। और पूरे सितंबर महीने को पोषण महीने में, पोषण महीने का मतलब है बच्चों में कुपोषण कितना है, गर्भवती महिला, किशोरियों में खून की कमी, इन सभी को नोटिस किया जाता है, ठीक है। जनरली क्या होता है कि गर्भवती महिला पे फोकस होता है, क्योंकि अगर माँ ही जो है स्वस्थ नहीं है तो उसका आने वाली पीढ़ी या आने वाला बच्चा तो कैसे स्वस्थ हो ही सकता है, ठीक है। अक्सर देखने को ये मिलता है कि जो लड़कियां होती है, ठीक है, जो 12 से 18 साल के बीच की लड़कियां होती है, ठीक है, या यूं कहिएगा 12 से 24 साल के बीच की लड़कियां होती है, इनमें जनरली खून की कमी देखने को मिलती है। तो ये चीज़ भी नोटिस की गई थी इस न्यूट्रिशन वीक कहिएगा आप लोग, या न्यूट्रिशन मंथ के दौरान, पोषण माह के दौरान। इसमें हरियाणा 10वें स्थान पे है। नंबर 1 पे कौन सा? तमिलनाडु है, दूसरे स्थान पे महाराष्ट्र और तीसरे स्थान पे इसमें यूपी है। ये बात भी आप याद रख लीजिएगा। हरियाणा के अंदर जो है ना वो अब तक दो अड़तालीस छब्बीस पाँच सौ छियासी रजिस्ट्रेशन हुए, इसमें हिसार 11वें स्थान पे आया, ठीक है, रोहतक पहले स्थान पे, भिवानी दूसरे स्थान पे, ठीक है। तो ये बातें आपको सारी की सारी याद रखनी है। इस हाल ही में गृह मंत्री अनिल विज ने कौन सा मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? तो हाल ही में गृह मंत्री अनिल विज ने स्वच्छ हरियाणा यानी कि क्लीन हरियाणा नाम का एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। इसमें बेसिकली क्या होता है कि मान लेते हैं कि हमारे घर के आसपास कोई नाली है और वहां पे कचरा है, बहुत ज़्यादा साफ सफाई नहीं हो रही है, आप उसका फोटो लेके और स्वच्छ हरियाणा एप्लीकेशन पे अपलोड कर दो, तुरंत जो अधिकारी हैं वो उसको नोटिस करेंगे और वहां की साफ सफाई करवा दी जाएगी। ऐसा ही कोई गली की सफाई भी हो सकती है, कोई सड़क की भी हो सकती है, कोई सड़क में गड्ढा भी हो सकता है। इन सभी को जो है आपूर्ति करने के लिए, साफ सफाई रखने के लिए ऐसा एप्लीकेशन हरियाणा सरकार के मंत्री अनिल विज ने किया है। तो ये बात भी आप याद रखिए।
अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा के किस जिले में पेयजल टेस्टिंग लैब की शुरुआत की गई है? तो हरियाणा के अंदर पेयजल टेस्टिंग लैब की शुरुआत की गई है जींद के अंदर। ए ऑप्शन सही है। हालांकि आगे पढ़ोगे आप लोग सिरसा के अंदर भी की गई है, ठीक है। सिरसा और जींद यहाँ पे जो है पीने वाला पानी है उसके लिए टेस्टिंग की लैब जो है वो बनाई गई है, तकरीबन 70 लाख रुपए की लागत से बनाई गई है, ठीक है, टेस्टिंग लैब। तो इसके अंदर पानी के अंदर कितनी कठोरता है, टीडीएस है, फ्लोराइड है, पानी पीने लायक है कि नहीं है, इन सभी चीज़ों को चेक किया जाएगा। जींद को हरियाणा का हृदय कहा जाता है, हरियाणा का जो है कलेजा कहा जाता है, यूं कहिएगा आप लोग। इसका पुराना नाम जयंतापुरी के नाम से रखा गया था, ठीक है। और कहा जाता है कि महाभारत काल में पांडवों ने यहां पर ही विजय की देवी जयंती के मंदिर का निर्माण करवाया था, ठीक है। इसी वजह से इसे जयंती देवी नगर के नाम से भी पुकारा जाता है। ये मिल्क के लिए बहुत फेमस है, हरियाणा का मिल्क हब या मिल्क प्लांट भी इसे कहा जाता है जींद को। हरियाणा जब बना था तब सबसे छोटा जिला क्षेत्रफल की दृष्टि में जींद ही था। आगे बढ़ता हूं तो हरियाणा में पंचायतों का रिकॉर्ड डिजिटल करने के लिए किस नाम से पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो हरियाणा के अंदर जो पंचायतों का सारा का सारा रिकॉर्ड डिजिटल करने के लिए, भी मान लेते हैं कि मैं कोई गांव में रहता हूं, ए नाम के गांव में रहता हूं और मुझे मेरे गांव का कितना ग्रांट आ रहा है, कितना पैसा आ रहा है, कितना अभी सरपंच ने लगाया है, नहीं लगाया है, ये सारी बातें जो है मुझे कैसे पता लगेगी? तो मुझे पता लगेगी एक पोर्टल के माध्यम से। इस पोर्टल का नाम है क्या? ग्राम दर्शन, ठीक है, विलेज दर्शन नाम का एक पोर्टल होगा, ठीक है। हरियाणा राज्य की इकसठ सौ सत्तानवे ग्राम पंचायतों का डेटा जो है इसके ऊपर उपलब्ध होने वाला है ग्राम दर्शन पे। अब तक कितनी परियोजनाएं लागू होगी और कितनी होने वाली है, ये सारा का सारा ब्यौरा इस ग्राम दर्शन नामक पोर्टल पे उपलब्ध रहेगा। हरियाणा में अब मॉडल संस्कृति स्कूलों का नाम बदलकर क्या रखा जाएगा? तो हरियाणा में अब मॉडल संस्कृति स्कूलों का नाम बदलकर राष्ट्रीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय रखा जाएगा, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और इनमें जो सेशन है वो कब से स्टार्ट होगा? वो 2021-22 का सेशन जो है वो स्टार्ट किया जाएगा। संस्कृति मॉडल स्कूलों का मतलब है कि गांव के स्तर पे भी स्कूलों के अंदर सीबीएसई बोर्ड को लागू करना और गांव के अंदर ही जो है बच्चों को उच्च स्तरीय पढ़ाई करना, इंग्लिश मीडियम स्कूल बनाना। जनरली क्या होता है कि गांव के अंदर बच्चों को हिंदी मीडियम में पढ़ाया जाता है, तो बच्चों को सीबीएसई जैसी शहरों जैसी तर्ज देना गाँव के अंदर ही, इन्हीं मॉडल संस्कृति स्कूल का एक सीधा सा कहिएगा आप लोग लक्ष्य रहेगा।
तो खैर आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, अगला सवाल हमारा यहाँ पे है क्या कि हाल ही में अनिता कुंडू ने उत्तराखंड स्थित कितने मीटर ऊंची रुदुगेरा चोटी पर फतेह किया है? कितने मीटर ऊंची रुदुगेरा चोटी पे फतेह किया है? रुदुगेरा जो है वो अट्ठावन सौ मीटर ऊंची है, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। अनिता कुंडू कहाँ की रहने वाली है? अनिता कुंडू रहने वाली है हिसार की। हिसार जिले के अंदर गांव पड़ता है जिसका नाम क्या है? फरीदपुर, ठीक है। इस फरीदपुर गांव की रहने वाली है बेटी जिसका नाम क्या है? अनिता कुंडू, पर्वतारोही है, ठीक है। उत्तराखंड की रुदुगेरा और गंगोत्री थ्री, इन दो पर्वत शिखर की चढ़ाई करना शुरू किया, जिसमें सबसे पहले रुदुगेरा को फतेह किया जिसकी ऊंचाई अट्ठावन सौ मीटर है। गंगोत्री थ्री की ऊंचाई कितनी है सर? उसकी ऊंचाई है सतासठ सौ मीटर है, ठीक है। ये बात भी आप याद रखिएगा। इन दोनों को ही टेक्निकल माउंटेन के नाम से पुकारा जाता है। एक इंपॉर्टेंट बात बता देता हूं मैं आपको, जो आपकी ये बेटी है अनिता, इस बेटी को Tenzing Norgay national adventure award से भी सम्मानित किया गया था अभी रिसेंटली, ठीक है। कौन सा award? Tenzing Norgay national adventure award. इन्हें हरियाणा सरकार के द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार, कल्पना चावला अवार्ड, सर्वोत्तम महिला पुरस्कार, इन अवार्ड से सम्मानित किया जा चुका है, ठीक है। बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन है या यूं कहिएगा ग्रुप है, संगठन है, वो अनिता को सम्मानित जो है वो कर चुके हैं। बहुत सारी यूनिवर्सिटी और संस्थाओं ने अनिता को कुंडू को अपना ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया हुआ है। तो ये बातें आपको सभी के सभी याद रखनी है। वर्तमान में हरियाणा के कितने एक्ट में पंजाब का नाम आता है? तो हरियाणा के कितने एक्ट है जिसमें पंजाब का नाम आता है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा एक सौ तिरसठ एक्ट जितने हैं, एक सौ तिरसठ एक्ट जिनके अंदर जो है वो पंजाब का नाम आता है। और रिसेंटली जो है इसका एक अलग से विधेयक लाया जाएगा जिसके अंदर जो है ये पंजाब नाम वाले जितने भी एक्ट है इनको हटा के वहां पे हरियाणा शब्द को जोड़ा जाएगा। हालांकि पहले जब ये रिपोर्ट भेजी गई थी तब तो पता लगा था कि दो सौ सैंतीस एक्ट है, लेकिन इसे दोबारा जब रिन्यू किया गया या चेक किया गया तो पता लगा कि सत्रह एक्ट तो ऐसे हैं जिनका नाम पहले ही हट चुका है और जबकि चौहत्तर एक्ट खत्म ही हो चुके हैं, ठीक है। तो ऐसे में अब एक सौ तिरसठ एक्ट ही ऐसे बचे हैं जिनमें पंजाब का नाम आता है। और हरियाणा विधानसभा का जो अभी पाँच नवंबर को स्तर स्टार्ट होने वाला है इसके अंदर पंजाब शब्द हटा दिया जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा, ये बात आप याद रख लेना। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि हाल ही में शिक्षा विभाग ने किस नाम से एक एप्लीकेशन तैयार किया है? तो शिक्षा विभाग ने अभी हाल ही में, एजुकेशन डिपार्टमेंट ने अभी हाल ही में एक अवसर ऐप यानी कि अपॉर्चुनिटी ऐप जो है ये तैयार किया है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा।
अच्छा, इस अवसर ऐप से क्या होगा? देखिए क्या होता है कि मान लेते हैं कि कोई बच्चा पढ़ रहा है, ठीक है, ये बात घर वालों को पता है कि वो पढ़ रहा है, लेकिन क्या पढ़ रहा है, उसका क्या स्टेटस रहा है, कितने वो मार्क्स लेके आ रहा है। जनरली वर्किंग पर्सन जितने भी होते हैं, मान लेते हैं किसी की मम्मी जो है वो भी डॉक्टर लगी हुई है, पापा डॉक्टर लगे हुए हैं, बच्चा पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा इतना कोई पता नहीं है, या स्टेटस वगैरह कोई खास ध्यान नहीं देते, वो स्कूल में जाने का टाइम नहीं है उन्हें। तो क्या करें, एक ऐसा एप्लीकेशन, इस एप्लीकेशन के माध्यम से पता लगाया जा सकता है कि जो स्टूडेंट है उसका स्टेटस क्या है। और एक इंपॉर्टेंट बात है, उसी स्टूडेंट का स्टेटस एजुकेशन डिपार्टमेंट में जान सकता है। ऐसा ज़रूरी नहीं है कि स्टूडेंट ही ना पढ़े, कई बार टीचर भी नहीं पढ़ाते होते हैं, ठीक है, तो उन टीचर का भी स्टेटस पता लगेगा। ये सारी, और क्लास में वगैरह में कैमरा वगैरह भी लगेंगे, तो ये सारी जानकारी एक ही प्लेटफॉर्म पे रहेगी इस एप्लीकेशन के थ्रू। मतलब एजुकेशन डिपार्टमेंट, टीचर, स्टूडेंट और उनके पेरेंट्स, ये चारों जो है एक लाइन में रहेंगे, सारे एक दूसरे के बारे में जानकारी ले सकेंगे इस एप्लीकेशन के माध्यम से। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट ऐप रहने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? अगला क्वेश्चन हमारा है कि ते हाल ही में हरियाणा के कितने जिलों के डाकघर में बिजली के बिल जमा करवाने की सुविधा लागू की गई है? पहली तो बात आपको ये पता हो जानी चाहिए कि हरियाणा राज्य के अंदर डाकघर के अंदर बिजली बिल जमा करवा सकते हैं। शुरुआत कितने जो है वो जिलों से हुई है, तो ये हुई है तीन जिलों से हुई है, यानी कि बी ऑप्शन सही है। तीन जिलों में कौन-कौन से आते हैं? एक जिला आता है हिसार जिला, ठीक है, एक जिला जिला कौन सा आता है आपका, फतेहाबाद जिला आता है, ठीक है, फतेहाबाद। और दूसरा हाल ही में हरियाणा के कितने जिलों के डाकघर में बिजली के बिल जमा करवा सकने की सुविधा लागू की गई है? पहला तो सीधा यही क्वेश्चन हो गया कि हरियाणा राज्य के अंदर डाकघर के अंदर भी बिजली के बिल को जमा करवाया जा सकता है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ग्रामीण लोग होते हैं उनको ज़्यादा पता नहीं होता है कि हिसार में जाएं या किसी सिटी में जाएं तो अपने शहर में जाके कहाँ पे बिजली के बिल जमा होते हैं। तो इसलिए क्या है कि गाँव के क्षेत्र के आसपास या कस्बे के क्षेत्र के आसपास जितने भी डाकघर होते हैं वहाँ पर भी बिजली के बिल जमा हो सकते हैं। यह सुविधा सबसे पहले कितने जिलों में शुरू हुई है? तीन जिलों के अंदर। पहला जिला कौन सा है इसमें? पहला जिला इसके अंदर हिसार ही है, ठीक है। दूसरा जिला कौन सा है? दूसरा जिला फतेहाबाद है, ठीक है। और तीसरा जिला इसके अंदर है सिरसा, ठीक है। ये पास में ही लगते तीनों जिले हैं, इन तीनों जिलों के अंदर स्टार्टिंग में शुरू की गई है ये, ठीक है। और यहाँ पे एक बात बता देता हूं कि डाकघर के अंदर बीस हजार रुपए तक का बिजली का बिल जो है वो जमा करवाया जा सकता है। अगर इससे ज्यादा होता है तो फिर डिपार्टमेंट में ही जाना पड़ेगा, बिजली विभाग में ही जाना पड़ेगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा रहेगा, हरियाणा के किस क्षेत्र में पहली बार उपचुनाव के लिए डिजिटल नामांकन किया जाएगा? खैर इस क्वेश्चन का आपको आंसर आता होगा, बहुत अच्छे से आता होगा। उपचुनाव कहाँ हो रहे हैं? सोनीपत के बड़ौदा में होने वाले हैं। कब होने वाले हैं? तीन नवंबर को होने वाले हैं। रिजल्ट कब आएगा इनका? इनका रिजल्ट आएगा दस नवंबर को। तो ऐसा पहली बार हुआ है हरियाणा के अंदर, तो हरियाणा इतिहास में कि जिनका नामांकन डिजिटल तरीके से हुआ है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में हरियाणा के सरकारी स्कूलों के कितने विद्यार्थियों ने जेई एडवांस की परीक्षा पास की है? तो जेई एडवांस की परीक्षा हरियाणा के तेईस जो है तेईस स्कूलों के विद्यार्थी या सरकारी स्कूलों के विद्यार्थी जो है तेईस उन्होंने पास की है, यानी कि सी ऑप्शन जो रहेगा हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इसमें जो एससी कैटेगरी है उनके आठ स्टूडेंट है, ओबीसी के नौ है और जो जनरल कैटेगरी के हैं वो है आपके छः स्टूडेंट हैं। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। ये बेसिकली मैंने इसलिए पढ़ाया है क्योंकि हरियाणा के अंदर ना सुपर हंड्रेड का एक कंसेप्ट चल रहा है गरीब बच्चों का, उसके तहत जो है इन बच्चों का सिलेक्शन हुआ है। दैट्स वाई क्वेश्चन यहाँ पे मैंने पुट कर रखा है। हाल ही में हरियाणा के किस पहलवान ने डिप्टी डायरेक्टर पद से इस्तीफा दे दिया है? डिप्टी डायरेक्टर पद से इस्तीफा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डिप्टी डायरेक्टर पद से इस्तीफा किसने दिया भाई? कविता देवी ने, गीता फोगाट ने, बबीता फोगाट ने या ए और सी दोनों ने ही? अगर आपको याद होगा तो थोड़े टाइम पहले जो है आपको मैंने बताया था कि बबीता फोगाट और कविता जो है इनको डिप्टी डायरेक्टर पद के लिए सौंपा गया था, लेकिन इनमें से अभी रिसेंटली जो है बबीता फोगाट यानी कि सी ऑप्शन सही है, ठीक है, जो बबीता फोगाट है इन्होंने डिप्टी डायरेक्टर पद से इस्तीफा दे दिया। 2014 में कॉमनवेल्थ गेम की मेडल विनर रही है बबीता फोगाट, ठीक है, और हरियाणा पुलिस में डीएसपी पद पे भी रह चुकी है ये, और इन्होंने 30 जुलाई को जो है डिप्टी डायरेक्टर पद से इन्हें सम्मानित किया गया था। इनके साथ में कविता देवी कबड्डी की खिलाड़ी को भी नियुक्ति मिली थी, लेकिन वो तो अभी इसी पद पे है, इन्होंने इस्तीफा दे दिया। और चरखी दादरी जिले के गांव बलाली के द्रोणाचार्य अवार्डी पहलवान महावीर सिंह फोगाट की बेटी है ये, ठीक है, ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज है। हालांकि इन्होंने कहा है कि अभी जो है मैं नौकरी करने में असमर्थ हूँ, कारण क्या है? कारण तो वैसे ग्राउंड रिपोर्ट तो ये कहती है कि इनको चुनावी मैदान में उतरना जरूरी था, ठीक है, बिहार चुनाव भी है और बड़ौदा उपचुनाव भी है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, ये इनका जो है त्यागपत्र। पहली बार बड़ौदा के उपचुनाव में किसके लिए पोस्टल बैलेट की सुविधा दी जाएगी? इस पोस्टल बैलेट के अंदर क्या होता है कि कोई दूर दराज के इलाके में रहता है, वो घर बैठ के ही जो है अपने एक डाक के माध्यम से अपना वोट जो है वो पुट कर सकता है। तो देखिएगा दिव्यांग मतदाताओं को तो खैर पहले भी मिलती थी ये सुविधा, अस्सी वर्ष से ऊपर के जितने भी सीनियर सिटीजन हैं उनको भी मिलती थी, लेकिन इस बार क्या कि कोविड नाइन्टीन पॉजिटिव मरीजों को भी मिलेगी, यानी कि डी ऑप्शन सही रहेगा इसका हमारा। इनको तो खैर देनी ही पड़ेगी, अगर नहीं देंगे और ये अगर आ भी गए गलती से वहां पे तो सबका ही चुनाव हो जाएगा, फिर तो पता है ही तुम्हें इस बात का।
आगे बढ़ते हैं हम लोग आगे अगला जो हमारा क्वेश्चन क्या रहेगा, अगला क्वेश्चन हमारा है, अच्छा यहां पे एक इंपॉर्टेंट बात आपको और भी बता देता हूं। हरियाणा के किस नगर निगम को पहली बार चीफ इंजीनियर का पद मिला है? हरियाणा का कौन सा नगर निगम है जिसको चीफ इंजीनियर का पद मिला है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है पानीपत। पानीपत नगर निगम को पहली बार चीफ इंजीनियर का पद मिला है। सुप्रिटेंडेंट इंजीनियर महिपाल सिंह को ही जो है प्रमोट करके चीफ इंजीनियर बना दिया। और इससे बेनिफिट क्या होगा सर? इससे बेनिफिट ये होगा कि भाई तकरीबन ढाई करोड़ तक के प्रोजेक्ट जो है ना वो पंचकुला से मंजूरी लेके नहीं आनी पड़ेगी, वही कर देंगे, चीफ इंजीनियर जो है उन्हें पास कर देंगे। अब तक क्या होता था, अब तक 50 लाख तक के ही प्रोजेक्ट वो पास कर सकते थे। अगर इससे ज्यादा कोई प्रोजेक्ट पास करना है तो पंचकुला जाओ, हेड ऑफिस में जाओ, मंजूरी लेके आओ। लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, अब ढाई करोड़ तक के प्रोजेक्ट जो है वो खुद ही पास कर देंगे। अच्छा, इससे पहले सर कौन कौन से ऐसे जिले हैं जिसको चीफ इंजीनियर का पद ऑलरेडी मिला हुआ है? ठीक है, तो पानीपत में चीफ इंजीनियर हो जाने के बाद में अब सात नगर निगम हो गए हरियाणा के। ठीक है, पहला तो करनाल था, अंबाला है, हिसार है, पंचकुला मुख्यालय और गुरुग्राम में एक एक चीफ इंजीनियर है। फरीदाबाद नगर निगम में दो चीफ इंजीनियर के पद थे और सरकार ने वहां एक पानीपत नगर निगम ट्रांसफर कर दिया है। तो पानीपत के इतिहास में ऐसा पहली बार हुआ है जहां चीफ इंजीनियर का पद मिला है। ठीक है, और जिक्र पानीपत का हुआ है तो पानीपत की स्थापना कब हुई है? एक नवंबर 1989 को हुई है। क्षेत्रफल बारह सौ अड़सठ वर्ग किलोमीटर है। विधानसभा क्षेत्रों में पानीपत शहरी, पानीपत ग्रामीण, इसराना, समालखा का नाम आता है। ठीक है, उद्योगों की बात करें तो हैंडलूम उद्योग बहुत ज्यादा फेमस है, पंचरंगा अचार उद्योग फेमस है, डीबाबंद सूखी सब्जी उद्योग फेमस है। ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है ऑलरेडी। नेशनल फर्टिलाइजर जिसको एन एफ एल भी बोलते हैं, ये भी बहुत ही ज्यादा फेमस है यहाँ पे। डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन ने स्टूडेंट की हेल्थ डिटेल जानने के लिए कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया है? जितने भी स्कूल में बच्चे आते हैं उनका हेल्थ का स्टेटस चेक करने के लिए जो डायरेक्टर ऑफ स्कूल एजुकेशन है इन्होंने एक एप्लीकेशन तैयार किया। इस एप्लीकेशन का नाम है समक्ष समीक्षा ऐप। ठीक है, इस क्वेश्चन का हमारा सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और इससे होगा क्या, इससे स्टूडेंट और टीचर की कोरोना रिपोर्ट और टेम्परेचर भी जो है उसकी जानकारी मिलेगी। एक तो जितने भी स्टूडेंट हैं, टीचर्स हैं, उन सभी की कोरोना रिपोर्ट होनी बहुत ज़रूरी है। ठीक है, इस एप्लीकेशन को 5 अक्टूबर से लॉन्च किया गया है। ठीक है, और इस एप्लीकेशन को सभी को जो यूज करने के लिए है वो 12 अक्टूबर से इसे सबके लिए ओपन कर दिया है। ठीक है, इसमें क्या होता है कि स्कूल का नाम, जिला, अपनी बर्थ डेट वगैरह करके अपनी एक यूं कहिएगा लॉगिन आईडी जनरेट कर सकते हैं। ठीक है, और जो भी डेली का स्कूल में बच्चों का टेम्परेचर वगैरह चेक किया जाता है वो इसमें अपडेट करना होता है एप्लीकेशन में, ताकि जो एजुकेशन डिपार्टमेंट है उनको पता लग सके कि स्कूल के बच्चों की हेल्थ कैसी है।
आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, हरियाणा के किस शहर में फ्लिपकार्ट का सबसे बड़ा सप्लाई सेंटर तैयार किया जाएगा? फ्लिपकार्ट का सबसे बड़ा सप्लाई सेंटर तैयार किया जाएगा गुरुग्राम में, ठीक है। और गुरुग्राम का एक जगह है, आपको याद होना चाहिए, इंडस्ट्रियल हब कौन सा है, मानेसर, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। 140 एकड़ जमीन जो है इसके लिए आवंटित की गई है। किसके द्वारा आवंटित की गई है? हरियाणा राज्य औद्योगिक और आधारभूत अवसंरचना विकास निगम लिमिटेड के द्वारा। बहुत इंपॉर्टेंट है। मानेसर में 3 मिलियन वर्ग फीट का कवर एरिया होगा, जिसमें एशिया में आपूर्ति करने के लिए सबसे बड़ा सप्लाई सेंटर के रूप में जो है इसे घोषित किया गया है। तो काफी इंपॉर्टेंट है। तकरीबन तकरीबन इस पे पैसे भी 3500 करोड़ से भी ज्यादा आने की उम्मीद है। अब जिक्र कहां किसका हुआ है? फ्लिपकार्ट का। फ्लिपकार्ट की स्थापना अक्टूबर 2007 बेंगलुरु के अंदर हुई थी। हेडक्वार्टर बेंगलुरु में ही है मतलब इसका। और कल्याण कृष्णमूर्ति जो है वो इसके सीईओ है फ्लिपकार्ट के। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा का पहला पोस्ट कोविड क्लिनिक कहां बनाया जाएगा? हरियाणा का पहला पोस्ट कोविड क्लिनिक जो है वो बनाया जाएगा रोहतक पीजीआई में, मतलब बनाया गया है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। रोहतक पीजीआई का मतलब क्या है sir? Pandit Bhagwat Dayal Sharma post graduate institute of medical science, ठीक है, Pandit Bhagwat Dayal Sharma post graduate of medical science इसका पूरा फुल फॉर्म है। यहाँ पे पोस्ट कोविड क्लिनिक बनाया जाएगा। सर इससे होता क्या है, मतलब पोस्ट कोविड क्लिनिक से इसका मतलब ये है कि मान लेते हैं कि किसी को कोरोना हुआ है और कोरोना होने के बाद में क्या होता है कि वो ठीक हो गया, मतलब उसको फॉलो किया जाएगा इस पोस्ट कोविड क्लिनिक के माध्यम से कि मान लेते हैं एक महीने तक, डेढ़ महीने तक उसका क्या स्टेटस रहता है, ठीक है, लगभग उसको तीन महीने छः महीने तक फॉलो किया जाएगा, उसका स्टेटस क्या है, क्या क्या सिम्टम्स आए हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें चेक करने के लिए पोस्ट कोविड क्लिनिक बनाया गया है। कहाँ पे ये बनाया गया है? रोहतक पीजीआई में। अब रोहतक पीजीआई की स्थापना कब हुई थी? 1960 में हुई थी। वीसी का नाम क्या है? प्रोफेसर ओपी कालरा है। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा के किस जिले के निवासी केसरा राम को पच्चीस हजार डॉलर का अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाएगा? तो पच्चीस हजार डॉलर को का जो है अंतरराष्ट्रीय पुरस्कार ये केसरा राम जो है ये कहाँ के हैं? हिसार के हैं। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। अंतरराष्ट्रीय डाहा पुरस्कार के लिए इस बार हरियाणा के हिसार निवासी केसरा राम के जो है जनानी पोद का चयन किया गया है। इनके कथा संग्रह है जिसका नाम क्या है आपका जनानी पोद, इसका चयन किया गया है और इसके लिए इन्हें पच्चीस हजार कनाडाई डॉलर की राशि मिलने वाली है, ठीक है। बीएसएनएल का एसडीओ का पद जो है इन्होंने अपनी मर्जी से छोड़ा था, ठीक है, और उसके बाद में अपने आप को खुद लिख लिखने में या लेखन कार्य के अंदर जो है इन्होंने इन्वॉल्व कर दिया।
सात नवंबर को कनाडा के वैंकूवर में एक समारोह में जो है इनको ये पुरस्कार दिया जाएगा। और प्रोत्साहन जो है इनको मतलब किसके लिए चुना गया है, गुरुमुखी या शाहमुखी में प्रकाशित होने वाली कथा के लिए सर्वश्रेष्ठ पुस्तक के लिए ये अवार्ड दिया जाएगा। और दूसरी बात ये भी आपको याद रखनी है कि पाकिस्तान के लाहौर निवासी जुबेर अहमद के कथा संग्रह पानी दी कंथ और कनाडा निवासी हरकिरत कौर चहल के उपन्यास आदिम ग्रहण को फाइनलिस्ट घोषित किया गया है। ठीक है, ये मतलब ये फाइनल है, नंबर वन नंबर टू का नाम इनका। केसरा नाम आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे, यही है। और बात करता हूं ये कहाँ की है, हिसार के हैं ना, तो हिसार के जिक्र करें तो हिसार में देखो फेमस है Nagauri gate, Mori gate, Delhi gate, Talaki gate, काफी सारे दरवाजे हैं इस वजह से। और दूसरी बात है हिसार जो है हड़प्पा सभ्यता का एक बहुत ही फेमस केंद्र रहा है। यहाँ पे एक जगह है जिसका नाम है राखी गढ़ी, ठीक है, राखी गढ़ी। अब ये राखी गढ़ी गांव हड़प्पा सभ्यता का सबसे बड़ा केंद्र है अब तक खोजा गया, या सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा जो है आपका केंद्र रहा है ये। यहाँ पे बहुत सारी आदिवासी जातियां भी रहती थी हिसार में, जैसे एक भरत है, पुरु है, मुजावस है, महावृष है, ये प्रमुख जातियां आपको यहाँ पे याद कर लेनी है। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा के किस जिले की मिंटी अग्रवाल युद्ध सेवा मेडल पाने वाली पहली महिला बनी है। ये क्वेश्चन तो आपको पता ही है कि कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा, ठीक है। युद्ध सेवा मेडल पाने वाली मिंटी अग्रवाल जो है ये है अंबाला की। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। मिंटी अग्रवाल आपको फोटो में दिखाई दे रही होगी। अच्छा, इनको मिंटी अग्रवाल को ये अवार्ड क्यों मिला है? देखिएगा, इनकी बहादुरी की वजह से। जो बालाकोट में एयर स्ट्राइक हुई थी उसमें अभिनंदन के साथ में एफ सिक्सटीन गिराने के साथ साथ बहुत सारी भूमिका इन्होंने निभाई थी, इस वजह से इनको जो है ये बहादुरी के लिए अवार्ड दिया जा रहा है। और air chief marshal Rakesh Kumar Singh Bhadauria जो है उनके द्वारा इनको ये अवार्ड मिला है। और युद्ध सेवा मेडल देने की शुरुआत सबसे पहले कब हुई थी सर? तो इस मेडल देने की शुरुआत हुई थी 26 जून को, ठीक है, 26 जून 1980 को इस मेडल की शुरुआत हुई थी सबसे पहले। और सोने की रंग की पट्टी का होता है ये, ठीक है, सितारे की आकृति सी बनी होती है इसके ऊपर, और इसके अंदर जो है वो हिंदी और इंग्लिश में युद्ध सेवा मेडल लिखा होता है। Minty Agarwal air force public school से 2004 में 12वीं पास की थी। उसके बाद में बीएससी में एडमिशन लिया और 2011 के अंदर जो है इन्होंने इस आपके एयरफोर्स के अंदर जो है यूं कहिएगा ज्वाइन कर लिया। अब एयर फाइटर कंट्रोलर विंग के अंदर जो है इनकी पोस्टिंग है। और मिंटी अग्रवाल के जो हस्बैंड है राहुल अग्रवाल, अंबाला के बैंक ऑफ इंडिया के ब्रांच मैनेजर है वो। अब जिक्र अंबाला का हुआ है ना यहाँ पे, तो अंबाला का जिक्र करें हम लोग तो अंबाला की स्थापना जो है वो अंबा नामक राजपूत शासक ने की थी और अंबिका माता का मंदिर होने की वजह से इसका नाम अंबाला पड़ा। कुछ लोग कहते हैं कि आम की पैदावार बहुत होती है, इस वजह से भी इसका नाम अंबाला पड़ा है, ठीक है। तो खैर बहुत सारे रीजन की वजह से इसे अंबाला कहा जाता है।
संस्कृत के गहन अध्ययन करने के लिए अंबाला छावनी में श्री दीवान कृष्ण किशोर सनातन धर्म आदर्श संस्कृत महाविद्यालय भी है, तो ये इंपॉर्टेंट है। अच्छा, और यह सिटी अंबाला जो है अमृतसर और दिल्ली से सड़क और रेल मार्ग से डायरेक्ट जुड़ा हुआ है। अच्छा, दूसरी बात, इसको हम लोग ट्विन सिटी कहते हैं क्योंकि यहाँ पे एक अंबाला कैंट है और एक खुद अंबाला सिटी तो हो ही गया। और दूसरी बात है कि भारत की सबसे बड़ी छावनियों में से अंबाला छावनी का नाम आता है। और एक इंपॉर्टेंट बात कि यहीं पे ही उनतीस जुलाई को, उनतीस जुलाई 2020 को ना लेके आए थे राफेल, लेके आए हैं पांच राफेल फ्रांस से, और इवन आगे और भी राफेल आएंगे नवंबर के महीने में, वो भी अंबाला ही आएंगे। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकता है हमारे लिए। हाल ही में करनाल स्थित राष्ट्रीय पशु अनुवांशिक संसाधन ब्यूरो ने देसी नस्ल के कितने कुत्तों को जेनेटिक पहचान के लिए पंजीकृत किया है, जेनेटिक आइडेंटिफिकेशन के लिए रजिस्टर किया है अभी हाल ही में तीन नस्ल को। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अब ये तीन नस्ल कौन कौन सी है सर जी? ये है तमिलनाडु की, एक तो है चिप्पापराई डॉग, एक है राजा पलायम डॉग, एक है हिमालयन भूटिया डॉग। इन तीनों नस्ल को जो है शामिल किया है करनाल के अंदर राष्ट्रीय पशु अनुवांशिक संसाधन ब्यूरो ने इनकी जेनेटिक पहचान के लिए। अब इन तीनों ही नस्ल की अलग-अलग खासियत है, जैसे चिप्पापराई डॉग कुछ इस टाइप का होता है, ये दुबले पतले शरीर के होते हैं और ये तमिलनाडु में मदुरई में एक चिप्पापराई टाउन है, उसी वजह से इनका नाम चिप्पापराई पड़ा है। यह शिकार के लिए पहले प्रयोग होते थे। और दूसरी बात यह है कि इनकी आंखों का विजन बहुत अच्छा होता है, 270 डिग्री तक का इनका आंखों का विजन होता है, काफी अच्छे तरीके से दूर तक ये देख लेते हैं इधर उधर, तो इसी वजह से इनका शिकार का, के शिकार के लिए इनका यूज होता था। इनका वजन मांसपेशियों और हड्डियों से ही होता है, ठीक है, पतले दुबले ही होते हैं भैया। दूसरे हैं राजपलायम डॉग, ठीक है, कुछ इस टाइप के होते हैं, पोलगर हाउंड या इंडियन घोस्ट हाउंड के नाम से इन्हें जानते हैं। दक्षिण, दक्षिणी भारतीय कुत्तों की नस्ल है ये। अच्छा, 12 साल की उम्र ही होती है इनकी और इनकी लंबाई पैंसठ सेंटीमीटर और वजन इनका 30 किलोग्राम तक होता है। शिकारी या रक्षक के रूप में ही इनका जनरली प्रयोग में लाया जाता था। और तीसरे है भूटिया डॉग, ये हिमालय शिप डॉग के रूप में बहुत ही ज्यादा फेमस है। इनका वजन 23 से 41 किलोग्राम होता है, लंबाई 76 सेंटीमीटर होती है, ठीक है। इनकी खास बात यह है कि कितना भी खतरनाक मौसम हो, जैसे बर्फीला मौसम हो, उसमें भी ये बड़ा अच्छे से काम करता है, रहता ही पहाड़ों में, बर्फ के अंदर ही है ये, ठीक है। हिमालय की पहाड़ियों में शिकार करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो ये है वो तीनों कुत्ते जो कि आपको याद रखने हैं। और बात कर रहे हैं हम लोग किसकी, यहाँ पे Indian Council of Agriculture Research की I S I C A R की, इसकी स्थापना 16 जुलाई उन्नीस सौ उनतीस को हुई है। प्रेसिडेंट नरेंद्र सिंह तोमर ही है। डायरेक्टर का नाम त्रिलोचन मोहपात्रा है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा के किस जिले में पराली से एथेनॉल बनाने के लिए टू जी एथेनॉल प्लांट जो है वो बनाया जाएगा। तो टू जी एथेनॉल प्लांट है वो बनाया जाएगा पानीपत के अंदर, ठीक है। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन जो है हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, एथेनॉल प्लांट। और इसमें तकरीबन लागत कितनी आएगी, 909 करोड़ रुपए की लागत आएगी, ठीक है। और पराली जो है उससे एथेनॉल बनाएंगे, एथेनॉल का फिर यूज किस लिए करेंगे हम लोग, पेट्रोल के अंदर करेंगे। पानीपत के बारे में आपको मैं पहले ही पढ़ा चुका हूं, आगे बढ़ता हूं। अगला, हाल ही में किस संस्थान के शोध में खुलासा हुआ है कि भारतीय दुधारू पशु, दुधारू पशु जैसे जो गाय है, भैंस है, दूध देती है, उन पशुओं में सोमैटिक सेल्स की संख्या अधिक होने के कारण दूध की गुणवत्ता कम होती जा रही है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। दुधारू पशुओं के दूध में सोमैटिक सेल्स लगातार कम हो रहे हैं। ये अभी हाल ही में सर्वे किया है राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान ने। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। अब सर ये सोमैटिक सेल्स ना बेसिकली हम कैसे काउंट करते हैं, देखिएगा हमारे इस दूध के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट श्वेत रक्त कोशिकाएं, ठीक है, जिसको हम लोग डब्ल्यूबीसी भी कह सकते हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स, और दूसरे ल्यूकोसाइट, जिन्हें ल्यूकोसाइट भी कह सकते हैं, ये मौजूद होती है। और इनके मौजूद होने का लेवल ही अप डाउन होने का कारण ही हम सोमैटिक सेल्स पे डाल सकते हैं। सोमैटिक सेल्स बढ़ने का कारण यूं कहिएगा आप लोग कि पशु साफ सुथरा ना रहे, संक्रमण रहे, उनके थनों में संक्रमण रहे, उनको नहलाया धुलाया ना जाए, ठीक है, मौसम में उतार चढ़ाव हो जाता है तो कई बार उनमें फीवर वगैरह भी हो जाता है, तो वो भी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इसी वजह से जो है पशुओं के दूध का सोमैटिक सेल्स है वो धीरे धीरे बढ़ रहे हैं। सोमैटिक सेल बढ़ने से दूध में फैट है ना वो भी घट जाता है, वो दूध पीने लायक नहीं होता है, उसमें बहुत सारे बैक्टीरिया वगैरह भी जो है वो इन्वॉल्व हो जाते हैं। तो ये बातें आपको याद रखनी है इस वाले क्वेश्चन से। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा। अच्छा, इससे नेशनल डेयरी रिसर्च इंस्टीट्यूट है, ये है कहाँ पे, ये करनाल के अंदर स्थित है और इसकी स्थापना कब हुई थी, 1923 के अंदर हुई थी। डायरेक्टर का नाम क्या है, आर आर बी सिंह है। अगला क्वेश्चन हमारा है कि सेल्फी विद डॉटर अभियान को अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाने के लिए हाल ही में कितनी लड़कियों का चयन किया गया है। सेल्फी विद डॉटर अभियान जो है इसमें अंतर्राष्ट्रीय पहचान दिलाने के लिए 10 लड़कियों को जो है वो चयन किया गया है। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। अच्छा, सेल्फी विद डॉटर फाउंडेशन के संयोजक का नाम क्या है, सुनील जागलान है, वो इस अभियान की देखरेख कर रहे हैं। सेल्फी विद डॉटर अभियान भारत में कब शुरू हुआ था, तो ये शुरू हुआ था भारत में 2015 को शुरू हुआ था। और जो अभी कोनामी सर्वे ऑफ इंडिया 2019 में सेल्फी विद डॉटर अभियान को देश का सबसे पॉपुलर अभियान या सबसे पॉपुलर आपका यूं कहिएगा कैंपेन है उसको घोषित किया गया है। आपको मैं बता देता हूं कि सुनील जागलान जो है ये बीबीपुर जींद जिले की बीबीपुर ग्राम पंचायत के पूर्व सरपंच हैं, ठीक है।
और सेल्फी विद डॉटर फाउंडेशन जो है इसका इसका एक उद्देश्य है कि गांव के अंदर जितनी भी बेटियां हैं, हर गांव के अंदर बेटियां हैं, आ, उन बेटियों के नाम से ही घर की प्लेट होनी चाहिए, नेम प्लेट होनी चाहिए, ठीक है। और भारत के अलावा America, England, France, Japan, Germany, Italy, Canada, Mauritius, दुनिया के बहुत सारे जो हैं तमाम देश हैं, उनके अंदर सेल्फी विद डॉटर फाउंडेशन की टीम जो है वो तैयार की जाएगी आने वाले टाइम में। इस फाउंडेशन में आ, सिंगल डॉटर वाले व्यक्ति या सिंगल डॉटर इसमें शामिल है, कई वुमेन तलाकशुदाएं हैं, कई वुमेन विधवा हैं, कई अविवाहित हैं, अकेली ज़िंदगी बिताने वाली महिलाएं, ठीक है। तो ये सारे के सारे जो हैं इसमें शामिल किए गए हैं और इन्हीं को इन्हीं के चेहरे पे मुस्कान देने के लिए कैंपेन चलाया जा रहा है। क्योंकि क्या होता है कि कई बार कोई डाइवोर्स्ड फीमेल होती है तो डाइवोर्स को थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, मेंटली टेंस्ड होती है, तो उनके चेहरे पे मुस्कान लाने के लिए, विधवा महिला होती है उनके चेहरे पे मुस्कान लाने के लिए, ठीक है, इनके लिए एक टीम जो है तैयार की गई है। और कहाँ कहाँ से कौन कौन सी बेटी है आपको मैं बता देता हूँ, ठीक है। इस टीम में चंडीगढ़ की अनवी अग्रवाल, इसको तो ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है अनवी अग्रवाल को, ठीक है। बिहार से अंजलि है, दिल्ली की मायरा है, हरियाणा के जींद से रितु जागलान है, अच्छा नूह की पूजा और सारा है, रोहतक की भावना दांगी है, जींद की मोनिका है, हिमाचल की सारान्या शर्मा को इसमें शामिल किया गया है। अनवी अग्रवाल जो आपको दिख रही है बीच में, ये ही ब्रांड एम्बेसडर है इस अभियान की। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हाल ही में हरियाणा में पढ़ने वाले बच्चों के सिलेबस को कितने परसेंट कम कर दिया गया है? तो हरियाणा में पढ़ने वाले बच्चे हैं उनके सिलेबस को 30% तक कम कर दिया है ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, ये तो आपको पता ही है। 9 से 12वीं तक का सिलेबस जो है आपका वो 30% तक कम कर दिया गया है। सिंपल सा क्वेश्चन है ये तो। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा के राज्य बनने के बाद से अब तक किस निर्वाचित क्षेत्र में कभी भी महिला विधायक नहीं चुनी गई? हरियाणा जब से राज्य बना था, कब राज्य बना था? आज ही के दिन बना था, 1 नवंबर 1966 को बना था, ठीक है। और तब से लेके अब तक यानी कि 2020 तक एक बार भी कोई महिला विधायक नहीं चुनी गई। ये क्षेत्र कौन सा है? बड़ौदा ही क्षेत्र है ये। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इस ग्रामीण निर्वाचन क्षेत्र में अब तक 13 विधायक चुने गए हैं। सभी 13 विधायकों में से 9 विधायक इस निर्वाचन क्षेत्र के स्थायी निवासी नहीं थे। और 12 अप्रैल को कांग्रेस के विधायक श्री कृष्ण हुड्डा के निधन के बाद में सीट खाली हो गई थी। उसके बाद में जो है अब दोबारा से यहां पे होने वाले हैं उपचुनाव, ये बात भी आप याद कर लीजिएगा। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? हरियाणा की एकमात्र अत्याधुनिक सीमेन लैब किस जिले में स्थापित की जाएगी? तो हरियाणा की एकमात्र अत्याधुनिक सीमेन लैब जो है वो हिसार जिले में स्थापित की जाएगी। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा।
हिसार के राजकीय पशुधन फार्म में जो है हरियाणा राज्य की पहली अत्याधुनिक सीमेन लैब स्थापित होगी। इस सीमेन लैब से होगा क्या, फीमेल बछड़ी या कटड़ी ही जन्म लेगी, ठीक है, ऐसे ही सीमेन तैयार किए जाएंगे। और लैब का खर्चा कितना होगा सर, तेरह करोड़ रुपए की लैब जो है ये बनने वाली होगी। देश में ज्यादातर फीमेल पशुओं की संख्या बढ़ोतरी होगी, जिससे दूध उत्पादन भी है वो भी बढ़ेगा। बेसिकली सीमेन में दो क्रोमोसोम होते हैं, एक, एक होता है एक्स और एक होता है वाई। वाई होता है मेल के लिए, अब वाई को हटा दिया जाएगा और एक्स है केवल उसी को रखा जाएगा, इसीलिए एक सीमेन लैब तैयार की जा रही है यहाँ पे, ठीक है। और गाय और भैंस में कृत्रिम गर्भाधान करेंगे इसके द्वारा, जिससे फीमेल कटड़ी या बछड़ी ही जन्म लेगी, ठीक है। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, हरियाणा के किस जिले के डॉक्टर जयमल के जीवन पर आधारित फिल्म बिफोर I die को अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में प्रसारित किया जाएगा? तो अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में बिफोर I die movie को जो है वो प्रकाशित किया जाएगा। और डॉक्टर जयमल जो है ये किस जिले के हैं? डॉक्टर जयमल है सिरसा जिले के, ठीक है, बी ऑप्शन सही है, सिरसा जिले के दडबी गांव के रहने वाले हैं ये, ठीक है। और इनके जीवन पे आधारित ये मूवी है, ठीक है। अब इनके जीवन पे आधारित क्यों है? क्योंकि डॉक्टर जयमल ने फूलों से ऐसी खुशबू बिखेरी है कि उनका नाम अंतर्राष्ट्रीय लेवल पे पहुंच पाया है। तेरह साल पहले गांव के सरकारी स्कूल के आसपास फैली गंदगी को हटा के उन्होंने जो है वहां पे बागवानी करना शुरू किया और उसके बाद में शुरुआत में इन्होंने बीस हजार पौधों का अभियान चलाया था और उसके बाद में एनजीओ वगैरह भी यहाँ पे मिल गए। तो अब ये सालाना बारह करोड़ पौधे जो हैं इनके द्वारा वितरित किए जा रहे हैं। और फाजिलका, हरियाणा, जींद, करनाल, इनके अलावा बहुत और जगह भी जो है इनके प्लांट लगाए गए हैं, ठीक है। स्कूल है, पार्क है, बहुत सारी जगह पे जो है इनके द्वारा फूल फ्लावर जो है वो बेचे जा रहे हैं। इनको हरियाणा का फ्लावर मैन भी बोला जा रहा है। चौबीस मिनट की डॉक्यूमेंट्री फिल्म है, ठीक है, बिफोर I die ये, और इसके निर्माता है जिनका नाम है नकुल देव, इनके द्वारा ये बनाई गई है, ठीक है। तीन साल का टाइम लगा इस मूवी बनाने में। और दो हज़ार सत्रह में एशिया की सर्वश्रेष्ठ फिल्म के रूप में गोल्डन एलिफेंट पुरस्कार भी जीता था, तो ये बात भी आप याद कर सकते हैं नकुल देव के लिए भी, नकुल देव ने जीता था उनकी बिफोर I die जो है ये मूवी। उम्मीद करते हैं कि ये भी अच्छा अवार्ड जीते और हरियाणा का नाम और आगे जाए। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हाल ही में केंद्र सरकार ने कितने राज्यों में हरियाणा के स्वामित्व योजना को पायलट प्रोजेक्ट के आधार पर लागू किया है? स्वामित्व योजना को हरियाणा जो है हरियाणा की स्वामित्व योजना को पांच राज्यों के अंदर लागू कर दिया है। बी ऑप्शन सही है। पांच राज्य कौन कौन से हैं? एक तो है कर्नाटक इसमें, ठीक है, एक है मध्य प्रदेश, एक है महाराष्ट्र, एक है यूपी, एक है उत्तराखंड, ठीक है।
स्वामित्व योजना का मतलब क्या है? लाल डोरा मुक्त करना। भाई पहले क्या होता था कि भाईचारे में जमीन पड़ी है, लेकिन अब क्या है, अपनी जमीन का मालिकाना हक देना, उसके लिए कहिएगा आप लोग संपत्ति कार्ड या रजिस्ट्रेशन डीड तैयार करवा देना, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है। हरियाणा में करनाल जिले के सिरसी गांव से जो है सबसे पहला लाल डोरा मुक्त गांव बना था, तो ये बात भी आप याद कर सकते हैं इस वाले क्वेश्चन से। अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में कब तक पूरा होगा डायल 112 का प्रोजेक्ट? सर डायल 112 है क्या? डायल 112 का मतलब है कि आप इस नंबर को डायल करके पुलिस हुई या एम्बुलेंस सेवा हुई या फायर ब्रिगेड की सेवा हुई, एक सिंगल नंबर से ही आप जो है इन सभी सर्विसेज को अचीव कर सकते हैं, मल्टीपल नंबर्स की जरूरत नहीं होगी, ठीक है। और डायल 112 प्रोजेक्ट जो है वो आने वाले टाइम में जो है मतलब दिसंबर तक पूरा हो जाने की संभावना है, ताकि जो है ये मतलब नया जब साल आए तो यूं कहिएगा नए साल में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो डायल 112 आपका 31 दिसंबर तक यानी कि इस साल का आखिरी दिन तक जो है पूरा हो जाने की संभावना है। इसके अंदर जो है हिंदी, इंग्लिश, हरियाणवी, पंजाबी इनमें जो है शिकायतें सुनी जाएगी। सैंतालीस सौ कर्मचारी लगाए जाएंगे। गृह मंत्री ने प्रोजेक्ट की पंचकुला के अंदर जो बिल्डिंग है उसमें प्रोग्रेस रिपोर्ट की समीक्षा भी की है। प्रोजेक्ट पूरा हो जाने के बाद में 15 से 20 मिनट के अंदर ही पुलिस पहुंच जाएगी और अपराध वगैरह है वो भी कम हो जाएंगे इससे। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? अगला क्वेश्चन है कि चंडीगढ़ की उस पहली खिलाड़ी का नाम बताइए जिन्हें वुमेन आईपीएल के लिए चुना गया है, ठीक है। तो वुमेन आईपीएल के लिए चुना गया है काशवी गौतम को। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है यही है काशवी गौतम। स्मृति मंधाना की कप्तानी वाली टीम में इन्हें शामिल किया गया है। सिटी ब्यूटीफुल सेक्टर 37 की है ये, और काशवी को तैयार करने का क्रेडिट उनके कोच नागेश गुप्ता को जाता है। तो ये बात इंपॉर्टेंट है, याद कर लेना आप लोग। आगे जाते हैं तो अक्टूबर 2020 में Guru Jambheshwar university of science and technology को बने हुए कितने वर्ष पूरे हो जाएंगे? तो जीजेयू यूनिवर्सिटी के अक्टूबर 2020 में बने हुए 25 साल पूरे हो जाएंगे, ठीक है। इसकी 19 या 20 तारीख को, मतलब 19 तारीख को इसका पूरा काम हो गया था, 20 तारीख इसका पहला दिन था, ठीक है। तो 19-20 अक्टूबर उन्नीस सौ पचानवे को जो है इस यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थी और तब से लेके अब तक जो है कितने साल हो गए पूरे 25 साल हो चुके हैं, ठीक है। हालांकि इस यूनिवर्सिटी ने बहुत ही ज़्यादा नाम कमाया है, नैक से जो है ए ग्रेड ली है बहुत बार। अब इस यूनिवर्सिटी में एक सौ छियानवे का टीचिंग स्टाफ है, 600 के करीबन नॉन टीचिंग स्टाफ इस यूनिवर्सिटी के अंदर शामिल है, ठीक है। और अब तक तकरीबन 300 पेपर इसी यूनिवर्सिटी के अंतर्गत जो है वो पब्लिश हो चुके हैं। उन्नीस सौ छियानवे में सबसे पहली बार यूनिवर्सिटी का पेपर जो है इंटरनेशनल लेवल पे पब्लिकेशन के रूप में आया था और अब तक तकरीबन 300 से प्लस जा चुके हैं यहाँ के पब्लिकेशन। और एक बात और बता देता हूँ, वर्तमान में जीजेयू यूनिवर्सिटी के वीसी का नाम प्रोफेसर टंकेश्वर कुमार है, ठीक है। और जो स्टार्टिंग में के एल जौहर थे ना, वो इस यूनिवर्सिटी के फाउंडर वीसी के रूप में जो है वो घोषित हुए थे। आगे बढ़ता हूं, हरियाणा में जन्मे डॉक्टर सत्यवीर सिंघल को ब्रिटिश साम्राज्य पदक से नवाजा जाएगा। इनका संबंध किस गांव से है? इनका संबंध हरियाणा के रोहतक जिले के सरेंटी गांव से है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। ब्रिटिश एम्पायर मेडल का इतिहास एक सदी पुराना है। यह मेडल जो है एक लगातार काम करना या यूं कहिएगा सर्वश्रेष्ठ योगदान के लिए अलग-अलग क्षेत्रों में योगदान के लिए दिया जाता है। एक्चुअल में अगस्त 2019 में लंदन में एक इंटरनेशनल गीता महोत्सव आयोजित हुआ था, उसमें जो है इन्होंने अपनी बहुत सारी सेवाएं दी थी, उसी वजह से इन्हें ब्रिटिश एम्पायर मेडल के लिए चुना गया है। ये बात आप याद कर लीजिएगा, ठीक है। और साल 2000 में ये इंग्लैंड गए थे और तब से जो है ये वहीं पे ही सेवारत हैं और वहाँ पे ही सेवा दे रहे हैं और अभी इन्हें रिसेंटली ब्रिटिश एम्पायर मेडल के लिए चुना गया है। आगे बढ़ते हैं तो हाल ही में किस राज्य को सर्वश्रेष्ठ पशुपालन राज्य का पुरस्कार मिला है? तो सर्वश्रेष्ठ पशुपालन राज्य का पुरस्कार हमारे हरियाणा को ही मिला है भाई। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। हरियाणा को वैश्विक कृषि पुरस्कार 2019 के तहत सर्वश्रेष्ठ पशुपालक राज्य का पुरस्कार मिला। इसमें 60 लाख पशुओं को सफलतापूर्वक टीकाकरण करने का दावा है और इसके अलावा मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए बावन लाख पशुओं का फोटो सहित विवरण भी शामिल है, ठीक है। हाँ, अब बता देता हूं मैं, हरियाणा अभी फिलहाल के लिए दूध उत्पादन के क्षेत्र में दूसरे नंबर पे है, पहले नंबर पे पंजाब है। लेकिन ऐसी कोशिश की जा रही है कि बहुत सारी जो है एप्लीकेशन वगैरह बना के इसमें पशुओं का ध्यान रखा जाए ताकि दूध उत्पादन बढ़ सके। जैसे एक एप्लीकेशन है हर पशु का ध्यान, इस एप्लीकेशन का उपयोग करके बावन लाख पशुओं का डेटा फोटो सहित जो है वो कलेक्ट किया जा चुका है। साठ लाख पशुओं का एक साथ टीकाकरण का काम भी सफल किया गया ताकि उनमें कोई प्रकार का रोग वगैरह भी ना आए। तो ये चीजें इंपॉर्टेंट। किस राज्य सरकार ने हाल ही में जल परीक्षण के लिए मोबाइल वैन सेवा शुरू की है? अब जल परीक्षण के लिए मोबाइल वैन सेवा, इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब यह है कि ये चलती फिरती वैन होगी ऐसी जो पानी की टेस्टिंग करेगी। ऐसा किया है हरियाणा राज्य ने। इसका मतलब क्या है सर? जैसे मान लेते हैं कि गांव में कोई ऐसा ऐसी जगह है, कॉमन जगह है जहां से हम लोग पानी लेके आते हैं पीने वाला, उस पानी की गुणवत्ता चेक करेगी ये लैब कि क्या वो पानी पीने लायक है क्या, उस पानी का जो टीडीएस है, फ्लोराइड है, नाइट्रेट लेवल है, जितने भी उसका एसिडिक लेवल है, बेसिक लेवल है, ये किस हिसाब से है। तो इन सभी को चेक करने के लिए ये मोबाइल वैन सेवा शुरू की गई है। 2024 तक हर ग्रामीण आवास तक जो है नल द्वारा जल पहुंचा दिया जाएगा। ये भी हरियाणा सरकार का एक लक्ष्य है।
आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा के किस जिले में 270 साल से चली आ रही दिन की रामलीला का मंचन इस बार कोविड नाइन्टीन के कारण नहीं होने वाला है। 270 साल से चली आ रही दिन की रामलीला, और ये दिन की रामलीला बहुत फेमस है झज्जर की। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है और इस कोविड नाइन्टीन के कारण जो है इसे स्थगित कर दिया गया। जिक्र झज्जर का हुआ है तो झज्जर की स्थापना छज्जू नाम के किसान ने की थी। इसका पहले नाम छज्जू नगर था, लेकिन बाद में झज्जर हुआ। कुछ लोग कहते हैं कि झज्जरी जिसको सुराही बोलते हैं ये बहुत फेमस थी, इसका नाम इस वजह से झज्जर पड़ा है। एक भिंडावास पक्षी अभ्यारण्य भी है, एक भीमेश्वरी देवी मंदिर भी है, एक बुआ का गुबंद भी है। तो ये बातें आपको याद रखनी है झज्जर से। हाल ही में एचएयू वर्चुअल कृषि मेले ने पीएयू यानी कि पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी का रिकॉर्ड तोड़ा है। यह देश का कौन सा वर्चुअल मेला था? कोविड नाइन्टीन की सिचुएशन थी, इस वजह से जो है वो वर, वर्चुअल ही मेला लगा सकते हैं, मतलब ऑनलाइन ही तो मेले लग सकते हैं, ऑफलाइन लगाना तो पॉसिबल नहीं था क्योंकि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करनी थी। तो जो सबसे पहला लगा था पीएयू यानी कि पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी में, ये है लुधियाना में। जैसे हरियाणा में एचएयू है वैसे ही पंजाब में पीएयू है। और दूसरा लगा है एचएयू के अंदर, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा बी ऑप्शन ठीक रहेगा, ठीक है। दूसरा लगा है ये, इसके अंदर जो इसके वीसी है एचएयू यूनिवर्सिटी के, जिनका नाम है प्रोफेसर समर सिंह, उन, उन्होंने जो है शिरकत की है और ये काफ़ी हद तक इंपॉर्टेंट मेला भी है। इसमें बहुत सारे किसानों को जानकारी दी गई है और ये बड़ा सक्सेस भी रहा है और आने वाले टाइम में फिजिकल के साथ साथ वर्चुअल भी आयोजित करवाया जाएगा, ऐसा कहना है प्रोफेसर समर सिंह का। एचएयू की स्थापना 1970 में हुई थी, ये बात भी आप साथ के साथ याद कर सकते हैं। दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे कनेक्ट होगा अब नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट आईजीआईए से। इस एक्सप्रेसवे से हरियाणा के किस शहर को लाभ होने वाला है? तो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे कनेक्ट होगा नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट से। इस एक्सप्रेसवे से हरियाणा के बल्लभगढ़ को जो है वो लाभ मिलेगा। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और बल्लभगढ़ को लाभ मिलेगा, कितना लाभ मिलेगा वैसे देखो बता देता हूं मैं कि दिल्ली और मुंबई के बीच में साढ़े बारह सौ किलोमीटर लंबे एक्सप्रेसवे का निर्माण हो रहा है, ठीक है। और इसमें 24 किलोमीटर का हिस्सा जो है वो हरियाणा राज्य का होगा, ठीक है। बाकी जो है आपका हिस्सा आपके दूसरे जैसे नोएडा का जो है नोएडा से कनेक्ट किया जा रहा है, या बाकी आपके आसपास जैसे दिल्ली है, यूपी है, इनका हिस्सा होने वाला है। लेकिन हरियाणा का केवल 24 किलोमीटर का हिस्सा होगा, जिसमें से क्षेत्र पड़ रहा है बल्लभगढ़, जो कि आपको याद करना है अलग से, ठीक है। में हिसार की 12 साल की अनु ने किस पर्वत पर सफलतापूर्वक चढ़ाई करने वाली यंगेस्ट माउंटेनियर बनी है? 12 साल से तो उम्र कम क्या ही होगी भाई, ठीक है। 12 साल की अनु ने जो है वो फ्रेंडशिप पीक पर चढ़ाई करके यंगेस्ट माउंटेनियर बनी है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। हिमाचल प्रदेश के बावन मीटर ऊंचे फ्रेंडशिप पीक की पर्वत की जो है चढ़ाई पूरी की है। किसके साथ पूरी की है? रोहतास खिलेरी के साथ में जो है ये चढ़ाई पूरी की है इन्होंने। हाल ही में महिला विकास निगम का चेयरमैन किसे बनाया गया है? तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। महिला विकास निगम का चेयरमैन बनाया गया है बबीता फोगाट को। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। बड़ौदा चुनाव से ठीक पहले जो है वो भाजपा सरकार या जजपा सरकार दोनों ने मिलके बहुत सारे राजनीतिक गठबंधन के यूं कहिएगा आप लोग नियुक्तियां की है, चौदह राजनीतिक नियुक्तियां की है, ठीक है। इसमें से आपको मैं बता देता हूं, जैसे रामकरण कला को शुगर फेड का चेयरमैन बनाया, रामनिवास सुरजा खेड़ा को हरियाणा खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड का चेयरमैन, अच्छा जोगीराम सिहाग को हरियाणा आवास बोर्ड का चेयरमैन, पवन खरखोदा को हरियाणा अनुसूचित जाति वित्त विकास निगम का चेयरमैन, रणधीर सिंह को हरियाणा डेयरी विकास संघ का चेयरमैन और एक निर्दलीय उम्मीदवार है जिनका नाम है राकेश दौलताबाद, इनको हरियाणा कृषि उद्योग निगम का चेयरमैन नियुक्त किया है। और बीजेपी कोटे से कौन आए हैं भाई? बीजेपी कोटे से आने वाले व्यक्तियों में है कि आपके सुभाष बराला, इनको हरियाणा सार्वजनिक उपक्रम ब्यूरो का चेयरमैन, अच्छा जगदीश नैयर को भूमि सुधार विकास निगम का, बबीता फोगाट को महिला विकास निगम का चेयरमैन और कैलाश भगत को हैफेड का चेयरमैन, निर्मल वैरागी को हरियाणा पिछड़ा वर्ग कल्याण निगम का चेयरमैन, रामनिवास गर्ग को हरियाणा व्यापारी कल्याण बोर्ड का चेयरमैन, रेवाड़ी से अरविंद यादव को हरखो बैंक का चेयरमैन और मुकेश गौड़ को हरियाणा युवा आयोग का चेयरमैन, अच्छा धोमन सिंह किरमच को सरस्वती हेरिटेज बोर्ड का वाइस चेयरमैन जो है बनाया गया है। ये चीजें आपको याद रखनी है, तभी मैंने एक चीजें पढ़ाई है, आपको याद रख लेना है इसमें से, ठीक है। हालांकि इसमें जो आपके ये जोगी राम सिहाग जो हैं, इन्होंने तो इस पद को अपनाया ही नहीं, ठीक है, इस पद को कह दिया कि नहीं मैं इसे अपनाता ही नहीं, ठीक है, ठुकरा दिया। आगे बढ़ते हैं हम लोग। हरियाणा को वर्ष 2021 के खेलो इंडिया की मेजबानी मिली है, ये तो बात आपको पता ही है। तैयारियों को बेहतर बनाने के लिए खेल राज्य मंत्री संदीप सिंह किस राज्य की खेल व्यवस्थाओं का अवलोकन किया है? तो तैयारियों को बेहतर बनाने के लिए रिसेंटली 2020 के जब हुए थे वो आसाम में हुए थे, तो आसाम के स्टेडियम का अवलोकन किया और वहां की चीजों को देखा और वहां से देख के ये सोचा कि और हम लोग इसमें बेहतर क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो ये इंपॉर्टेंट है याद रखना। 2020 में 18 से 30 जनवरी तक आसाम के गुवाहाटी में हुआ था तीसरा चरण, इस बार चौथा चरण हरियाणा के पंचकुला में होने वाला है। कोरोना के दौरान अपनी जान की परवाह किए बगैर ड्यूटी करने वाले पुलिसकर्मियों को किस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो कोरोना के दौरान अपनी जान की परवाह किए बगैर ड्यूटी करने वाले पुलिसकर्मियों को होम मिनिस्टर डिस्क पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा।
ये बेसिकली एक ऐसा पुरस्कार होता है एचएम डिस्क, जिसमें गृह मंत्री अपने तरफ से ही पुलिस वालों के उत्कृष्ट काम करने के लिए देते हैं ये। हालांकि केंद्र सरकार तो यह सम्मान लगातार ही देती रही है, लेकिन हरियाणा सरकार ऐसा पहली बार कर रही है। दिवाली से पहले दिवाली का तोहफा मिल जाएगा ये। इसमें क्या होगा, एक सर्टिफिकेट मिलेगा। पहले जब इसकी घोषणा हुई थी तो ये था कि इंक्रीमेंट नहीं होगा, लेकिन अब इसमें इंक्रीमेंट भी दिया जाएगा, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात होगी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, हाल ही में हरियाणा के किस विभाग का कानूनी दायरा जो है वो बढ़ा दिया गया है? तो कानूनी दायरा जो है वो बढ़ा दिया गया है महिला पुलिस थानों का। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। पावरफुल हो गई है हरियाणा की पुलिस मैडम, ठीक है, और पुलिस थानों का कानूनी दायरा बढ़ गया है। अब वर्तमान में बाल विवाह निषेध कानून जो है वो लागू करने का जिम्मा महिला पुलिस थानों का हो गया है। पहले ये महिला पुलिस थानों का नहीं होता था, अब ये महिला पुलिस थानों का हो गया है। इस वजह से हरियाणा की जो पुलिस की महिलाएं हैं उनका कानूनी दायरा बढ़ गया, या यूं कहिएगा आप लोग वो और ज़्यादा पावरफुल हो गई। सीएम की तर्ज पर हरियाणा में अनिल विज की एचएम फ्लाइंग का प्रारूप तैयार करने का जिम्मा जो है वो किसे सौंपा गया है? आपको मैंने रिसेंटली सितंबर महीने के करंट अफेयर में बताया होगा कि जैसे हरियाणा के अंदर सीएम फ्लाइंग है, वैसे वैसे होम मिनिस्टर की भी फ्लाइंग होगी, गृह मंत्रालय की भी फ्लाइंग होगी। उसके अंदर कौन कौन से अधिकारी किस किस रैंक के होंगे उसका पूरा जिम्मा किसे सौंपा गया है? नवदीप सिंह विर्क को जो है ये जिम्मा सौंपा गया है, पूरा का पूरा कंप्लीट इसका ढांचा तैयार करने के लिए। अनिल विज ने किस जिले में स्थापित नई कोविड 19 आणविक यानी कि मॉलिक्यूलर लैब का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से उद्घाटन किया है? तो ये किया है इन्होंने पानीपत के अंदर। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। अब आप सोच रहे हैं सर ये मॉलिक्यूलर लैब क्या होती है? इस लैब में प्यारे बच्चों बेसिकली जो है कोरोना का जो टेस्ट होता है उसके अंदर सेल्स वगैरह को चेक किया जाता है। सेल है, टिश्यू है, उन सभी को चेक करते हैं डीएनए आरएनए कैसे जो है एक कोरोना का जो आपका यूं कहिएगा वायरस होता है तो किस तरीके से हमारी बॉडी के अंदर इंपैक्ट डाल रहा है, उन सभी चीज़ों की स्टडी की जाती है इसी मॉलिक्यूलर लैब के अंदर। इसका उद्घाटन कर दिया है पानीपत के अंदर, ठीक है, ए ऑप्शन सही रहेगा इसका हमारा इस क्वेश्चन का। और इसके साथ ही यहाँ पे जो है एनएचएम हरियाणा नाम की एक मासिक पत्रिका का भी अनावरण किया गया था। इसमें सरकार के जितने भी स्वास्थ्य से रिलेटेड उठाए गए कदम हैं उनका ब्यौरा होगा इस मैगजीन के अंदर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा में कोरोना काल के दौरान 1 अप्रैल से 30 सितंबर तक कितने यूनिट जो है वो रक्तदान हुआ है? तो कोरोना काल के दौरान 1 अप्रैल से 30 सितंबर तक हरियाणा के अंदर 78,000 यूनिट जो है वो आपका यूं कहिएगा ब्लड डोनेट हुआ है या रक्तदान हुआ है। और बहुत इंपॉर्टेंट बात भी कहिएगा आप लोग ये, क्योंकि कोरोना के दौरान भी लोग जो हैं यूँ कहिएगा आप लोग अपना योगदान दे रहे हैं। बहुत सारे ऐसे ज़िले हैं जहाँ पे अलग अलग से इतने कैंप लगे, इतना यूनिट रक्तदान आया, ठीक है। तो ओवरऑल आपको मैंने बता ही दिया। दूसरी बात है, लोगों ने प्लाज्मा भी डोनेट किया है, ठीक है। प्लाज्मा बैंक हरियाणा में सबसे पहले लगा था रोहतक के अंदर, याद रखिएगा आप लोग, ठीक है, रोहतक के अंदर। और दूसरा था कहाँ पे, फरीदाबाद में। हालांकि घोषणा पहले फरीदाबाद की हुई थी, लेकिन आपका उद्घाटन पहले रोहतक वाले का हुआ है। और फरीदाबाद के चार ब्लड सेंटर में सात सौ छप्पन यूनिट प्लाज्मा कलेक्ट हुआ है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। ऐसे अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग भी हुआ है। गुरुग्राम के अंदर पंद्रह सौ बयासी यूनिट हुआ है, करनाल में साठ यूनिट हुआ है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा के किस एयरपोर्ट पर अब हो सकेगी नाइट लैंडिंग। सेकंड फेज के काम में बीस करोड़ की लागत से कैट टू लाइटें लगेगी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नाइट लैंडिंग के लिए जो है वो कैट टू लाइटें लगाई जाएगी, कहां पे, हिसार एयरपोर्ट पे। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। ये होती है कैट टू लाइटें, जैसे रनवे पे लगाई जाती है। इसमें क्या होता है, रात के टाइम में विजिबिलिटी बढ़ जाती है, ताकि रनवे के ऊपर जब भी कोई पायलट अपना हवाई जहाज उतारे तो उसको जगह पते लग, पता लग जाए कि कितना दायरा है, कहाँ पे जो है हैंगर है। हवाई जहाज जहाँ रोकी जाती है उसको हैंगर कहा जाता है, ठीक है। तो मिड नाइट को भी लैंडिंग हो सकेगी। इसका मतलब ये होगा कि चौबीस घंटे तक जो है इस एयरपोर्ट पर आवाजाही रहेगी, यातायात काफी हद तक जो है सुधर जाएगा। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा के किस एयरपोर्ट पर राफेल के दूसरे बैच लाने की तैयारी शुरू हो चुकी है। मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया था ये क्या अंबाला एयरपोर्ट पे लाए जाएंगे, राफेल का दूसरा बैच लाया जाएगा। पहला बैच कब आया था, उनतीस जुलाई को आया था, ठीक है। दूसरा बैच आएगा अब आपका नवंबर के महीने में। हालांकि इसके लिए अभी फाइनल डेट तो नहीं आई है, लेकिन नवंबर के वीक में आएंगे, ठीक है। ये बात भी आप याद कर लेना। 17 गोल्डन एरो स्क्वाड्रन के पायलट जो है अभी भी फ्रांस के अंदर है और वो ट्रेनिंग उनकी पूरी हो चुकी है और वो जल्द ही अंबाला एयरपोर्ट के पर राफेल का दूसरा बैच लाने वाले हैं। हरियाणा में पहली बार यमुनानगर जिले के इग्नाइट माइंड चिल्ड्रंस क्रिएटिविटी में कितने बाल वैज्ञानिकों के आइडिया चयनित हुए हैं? तो ये हैं टोटल तीन बाल वैज्ञानिक और इनके आइडिया जो है वो सिलेक्ट हुए हैं। और इन तीनों में से दो को तो आइडिया अवार्ड दिया जाएगा, एक को प्रशंसा पत्र जो है वो दिया जाएगा। अच्छा, इनको मिलेगा doctor APJ Abdul Kalam ignite mind children's creativity award 2020। दो को राष्ट्रपति के द्वारा सम्मानित किया जाएगा, ठीक है। और बाकी जो है इनको क्या कहते हैं, प्रशंसा पत्र वगैरह दिया जाएगा। अब इनके आइडिया थे क्या, सवाल तो ये है। तो मुकुंद लाल पब्लिक स्कूल की छात्रा पार्थ पार्थवी जो है इनको इलेक्ट्रिक फिटिंग द्वारा घर में ताजा हवा की लगातार सप्लाई का आइडिया देने के लिए, राजकीय मॉडल संस्कृति और माध्यमिक विद्यालय कैंप के विद्यार्थी सौरभ को मिड डे मील की सुविधाजनक उपकरण डिवाइस में टाट पट्टी बिछाने और लपेटने की रोलिंग मशीन का आइडिया, और राजकीय वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय दामला के छात्र विशाल कुमार के सोलर एनर्जी चलित झाड़ू लगाने की मशीन की आइडिया, ये तीन आइडिया जो है वो सिलेक्ट हुए हैं। तीनों ही बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है इन फ्यूचर के लिए। और पूरे देश भर के अंदर जो है 22 राज्य के अंदर ये वाली जो है कंपटीशन था और इसमें लगभग 9000 स्टूडेंट ने भाग लिया था, जिसमें इन बच्चों का जो है वो सिलेक्शन हुआ है। सिलेक्शन किया किसने है? ये सिलेक्शन किया आईआईटी दिल्ली और आईआईटी अहमदाबाद के स्कॉलर्स जो है उन लोगों ने इनका सिलेक्शन किया है। अब हरियाणा सरकार किस विभाग के फैसले खुद ले सकेगी? केंद्र से मंजूरी का झंझट खत्म हो चुका है, तो केंद्र सरकार से मंजूरी नहीं लेनी पड़ेगी। जल से संबंधित जितने भी काम होंगे, यानी कि ए ऑप्शन सही है। केंद्रीय जल बोर्ड के निर्णय अब हरियाणा सरकार पे लागू नहीं होंगे। ठीक है, भूजल का कोई नियम बनाना है, कोई भी जल से संकट उबरना है, उनका कोई भी नियम बनाना है तो अपना राज्य सरकार खुद ही फैसले लेगी, केंद्र सरकार के नियम लागू नहीं होंगे अब हरियाणा सरकार पे। हरियाणा के किस जिले में मेगा फूड पार्क बनाने के लिए नाबार्ड से ऋण को मंजूरी मिली है? ऋण की मंजूरी मिली है। तो नाबार्ड जो बैंक है आपका, इस बैंक से ऋण की मंजूरी मिली है रोहतक के लिए, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। 55 करोड़ रुपए की राशि से जो है ये बनेगा। नाबार्ड यानी कि राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक, इससे जो है हरियाणा राज्य सहकारी आपूर्ति लिमिटेड जो हैफेड जिसको बोलते हैं, इसको 55 करोड़ रुपए की राशि मिली है। ठीक है, और ये परियोजना 50 एकड़ में फैली होगी। ठीक है, जिसमें 24 स्टैंडर्ड डिजाइन फैक्ट्री बनेगी, इसके अलावा शेड बनेंगे, प्लाट जो है बनाए जाएंगे और यहाँ पे बहुत सारे फूड जो है वो इंटीग्रेटेड फूड रखे जाएंगे, मिल्क प्लांट भी यहाँ पे बनाया जाएगा। ठीक है, पैकेजिंग प्लांट भी यहाँ पे बनाया जाएगा। और इस परियोजना के भाग के रूप में, मतलब कंप्लीट तो रोहतक में नहीं बनेगी, कुछ हिस्सा यमुनानगर के मानकपुर में, जींद के नरवाना और रेवाड़ी के बावल में जो है छोटी छोटी यूनिट बनेगी वहां पे भी। ठीक है, तो ये बातें आपको याद रखनी है। रोहतक का अगर जिक्र कर रहे हो आप तो रोहतक जो है नकुल की पश्चिम दिशा की दिग्विजय का कथन आता है और यह नगर 1824 ईस्वी में एक ब्रिटिश जिले के मुख्यालय के रूप में भी उभर के आया था। कैथल जिले के गांव मुंदड़ी में प्रस्तावित महर्षि वाल्मीकि संस्कृत यूनिवर्सिटी के लिए जगह कम पड़ गई है। अब विश्वविद्यालय के लिए किस गांव में 55 एकड़ जमीन मिलेगी? तो 55 एकड़ जमीन मिलेगी इस गांव मुंदड़ी से 3 किलोमीटर दूर जटहेड़ी गांव में। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। और ये इंपॉर्टेंट बात है कि हरियाणा के अंदर इंटरनेशनल लेवल की यूनिवर्सिटी बन रही है। इसके लिए देखो शुरुआत में कैथल से 13 किलोमीटर दूर गांव मुंदड़ी में 22 एकड़ जमीन स्वीकृत हुई थी, लेकिन बाद में देखा गया जो पुंडरी के निर्दलीय विधायक है, हरियाणा टूरिज्म कॉर्पोरेशन के चेयरमैन भी है रणधीर गोलन, उन्होंने कहा कि जमीन बहुत कम पड़ेगी, इसी वजह से अब इसके लिए जो है 55 एकड़ जमीन जो है अभी तिरपन तो स्वीकृत भी कर दी गई है, दो पे काम चल रहा है। ठीक है, और इसके लिए अभी ये स्वीकृत तो होगी तो होगा क्या, देखो इस जटहेड़ी में तो क्या है क्लासेस लगेगी और जो इसका प्रशासनिक ढांचा जो है ना वो गांव मुंदड़ी में तैयार किया जाएगा। इतनी बातें आपको याद रखनी है। इस क्वेश्चन से आगे बढ़ता हूं। हरियाणा में राष्ट्रीय जन उद्योग व्यापार संगठन के प्रदेश अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो हरियाणा में राष्ट्रीय जन उद्योग के जो है प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया है गुलशन डंग को। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, हरियाणा के पानीपत जिले में जो है व्यापारियों की बैठक हुई और उसी व्यापारियों की बैठक में 21 सदस्यीय कार्यकारिणी के सर्वसम्मति बनी और उसमें जो है गुलशन डंग को हरियाणा प्रदेश का अध्यक्ष बना दिया गया राष्ट्रीय जन उद्योग व्यापार का। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अगला क्वेश्चन हमारे है कि हरियाणा की पूर्व मुख्य सचिव श्रीमती केशनी आनंद अरोड़ा ने हरियाणा लोक प्रशासन संस्थान द्वारा लिखित किन दो पुस्तकों का विमोचन किया है? तो इन दोनों ही किताबों का विमोचन किया है, कॉम्बैटिंग कोविड नाइनटीन और synopsis of Haryana. C option जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इन्हीं दोनों किताबों का विमोचन किया है हरियाणा की पूर्व मुख्य सचिव श्रीमती केशनी आनंद अरोड़ा। अगला क्वेश्चन हमारा है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। पंजाब की तर्ज पर हरियाणा सीएमओ में एक नया पद क्रिएट किया गया है। मुख्यमंत्री के चीफ प्रिंसिपल सेक्रेटरी यानी कि मुख्य प्रधान सचिव का पद किसे मिला है? तो मुख्य प्रधान सचिव का पद मिला है विद्युत विनियामक आयोग के चेयरमैन रह चुके दीपेंद्र सिंह ढेसी को। बी ऑप्शन सही है। बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है प्यारे बच्चों, इसे आप लोग भूल मत जाना, एग्जाम में जरूर मिल सकता है आपको ये। हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा के रहने वाले 1982 बैच के आईएएस अधिकारी हैं, इन्हें आप जरूर याद रख लेना। पहले ये विद्युत विनियामक आयोग के चेयरमैन थे, वहां से बुला के इन्हें मुख्य कार्यकारी अधिकारी या यूं कहिएगा chief secretary, chief principal secretary का पद मिला है। और इनसे पहले काम कौन संभाल रहे थे? राजेश खुल्लर संभाल रहे थे, लेकिन वो तो अब वर्ल्ड बैंक के निदेशक बन चुके हैं। इस वजह से 25 अक्टूबर के बाद में जो है वो जाएंगे वर्ल्ड बैंक के अंदर एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर का पद संभालेंगे वहां पे। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इन्हें जरूर याद रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा अनुसूचित जाति राजकीय अध्यापक संघ हजरस की राज्य इकाई के प्रधान कौन बने हैं? तो हरियाणा अनुसूचित जाति राजकीय अध्यापक संघ के जो प्रधान बने हैं इनका नाम है डॉक्टर दिनेश। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। हरियाणा अनुसूचित जाति राजकीय अध्यापक संघ का तीन सालों में एक बार चुनाव होता है, ठीक है, और तीन सालों के लिए अब ये चुन लिए गए हैं। 2020 से 2023 तक जो है यही रहेंगे। इस राज्य प्रधान को तो ये तो चुनी ली गई डॉक्टर दिनेश निम्बडिया इनका पूरा नाम है, और महासचिव चुना गया है चंद्रमोहन को। तो ये भी आप साथ के साथ याद कर सकते हैं।
आपको यहां बता देता हूं कि हजरस के संरक्षक नरेश कुमार जो है उन्होंने मेवात में जो है 12 अक्टूबर 2006 को इसकी नींव रखी थी। आज हरियाणा के 22 जिलों के अंदर जो है इसे शामिल कर दिया गया है। आगे अब दुकान में खुली मिठाइयों की ट्रे पर लिखनी होगी एक्सपायरी डेट। ये आदेश हाल ही में किसने जारी किए हैं? देखिएगा ये क्वेश्चन मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही पढ़ाया था कि 1 अक्टूबर के बाद में जो है खुली मिठाइयों पे एक्सपायरी डेट लिखना बहुत जरूरी है। ये आदेश जारी किए हैं F double S A I ने, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अब F double S A I जो है इसका फुल फॉर्म क्या है? Food safety and standards authority of India. इसकी स्थापना कब हुई थी? अगस्त 2011 में हुई थी। हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में है। एजेंसी एग्जीक्यूटिव या चेयरपर्सन का नाम क्या है? रीता। ये बात भी आप याद रख लीजिएगा। स्कूल में फर्जीवाड़े को रोकने के लिए अब मार्कशीट और सर्टिफिकेट पर किसके डिजिटल हस्ताक्षर होंगे? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। स्कूल में फर्जीवाड़े को रोकने के लिए मार्कशीट और सर्टिफिकेट पर जो है प्राचार्य के हस्ताक्षर होंगे। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। सीबीएसई मार्कशीट और सर्टिफिकेट पे प्राचार्य के डिजिटल हस्ताक्षर होंगे। जैसे हम लोग बैंक वगैरह के जितने भी नोट वगैरह होते हैं उन पे आरबीआई गवर्नर के डिजिटल हस्ताक्षर होते हैं ना, बिल्कुल वैसे वैसे। ये बहुत इंपॉर्टेंट, इसके फायदे क्या देखो, अब मान लेते हैं कोई प्राचार्य है, कोई प्रिंसिपल है, उसके सिग्नेचर लेने हैं तो स्टूडेंट को टीचर का इंतजार करना पड़ता है, प्रिंसिपल का। टीचर ना भी होगी तो भी काम चल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। मार्क्स वेरिफिकेशन है या कोई भी वेरिफिकेशन का काम वो बहुत जल्दी हो जाएगा, क्योंकि पहले डिपार्टमेंट को प्राचार्य के पास भेजनी पड़ती थी, फिर साइन करने पड़ते थे। अब ऐसा नहीं है, अब वो डिजिटल सिग्नेचर अपने पास रखेंगे और उसको उस मार्कशीट पे लगा देंगे, तो इससे काम बड़ा जल्दी होगा और एक भ्रष्टाचार भी मिटेगा। ये बिचौलियों जो होते हैं या कई बार थोड़ा बहुत फर्जीवाड़ा भी हो जाता है यहाँ पे, ठीक है, तो अब वो नहीं होगा। और ये घोषणा की है सीबीएसई ने, और सीबीएसई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। स्थापना कब हुई है? उन्नीस सौ बासठ में, और इसके चेयरपर्सन का नाम मनोज आहूजा है, जो कि एक आईएएस अधिकारी हैं। एफिलिएशन कितनी है? इक्कीस हजार चार सौ निन्यानवे स्कूलों की एफिलिएशन है। राज्य चुनाव आयोग ने इस बार किसका चुनाव भी ईवीएम से करवाने का निर्णय लिया है? बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है। देखिएगा, सरपंच का तो ईवीएम से होता ही है, जिला परिषद का भी ईवीएम से होता ही है, अब ब्लॉक समिति सदस्य का भी ईवीएम से चुनाव होगा, ये बात आप याद रख लेना। केवल पंच के जो मेंबर्स है उनका ही बैलेट पेपर से होगा, बाकी किसी का भी बैलेट पेपर से नहीं होने वाला है, ठीक है। और ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारे लिए। आने वाले टाइम में 2021 फरवरी 2021 में जो है वो पंचायतों के चुनाव होंगे, ये बात तो खैर आपको अच्छे से पता है ही, ठीक है। और सरकार को जो चुनाव आयोग है उन्होंने आदेश दिए हैं कि 24 फरवरी 2021 से पहले चुनाव प्रक्रिया पूरी करवा ली जाए, ठीक है। तो ये कोशिश की जाएगी कि 15 फरवरी तक ही चुनाव प्रक्रिया पूरी हो जाए। और इस बार तो 50% महिलाओं का भी आरक्षण मिलने वाला है, तो ये बात भी आप याद कर लेना थोड़ी सी।
अगला क्वेश्चन है, हरियाणा में 1 नवंबर से यानी कि आज से रात में उद्योग चलाने पर कितने परसेंटेज सस्ती बिजली मिलेगी? तो 1 नवंबर से रात में उद्योग चलाने पर 15% जो है वो सस्ती बिजली मिलेगी और यह योजना 31 मार्च 2021 तक जो है वो लागू होगी। शाम साढ़े पाँच से रात 9 बजे तक बिजली 22% महंगी भी मिलेगी, ठीक है। और क्या है कि बिजली वितरण ने पीक आवर साढ़े पाँच से 9 बजे के बीच में तय की है, उसके बाद 9 बजे के बाद में जो है 15% सस्ती बिजली मिलने वाली है। इसमें ईंट भट्टे वाले बहुत सारे उद्योग है, जैसे 1.32 लाख से ज़्यादा कनेक्शन है, उनको बहुत बेनिफिट मिलेगा। और बहुत सारे इंडस्ट्रीज है जो रात को काम करती है, जैसे पब्लिक वाटर वर्क्स है, ब्लक्स सप्लायर्स है, लिफ्ट इरिगेशन है, ये बहुत सारे डिपार्टमेंट है, तो इनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा। अगला क्वेश्चन है कि खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 की शूटिंग कहां पे की जाएगी? खेलो इंडिया यूथ गेम 2021 की शूटिंग जो है वो दिल्ली में की जाएगी। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा, ठीक है। अब देखो शूटिंग तो होगी दिल्ली में, कुरुक्षेत्र में हॉकी, साइकिलिंग, अंबाला में फुटबॉल, जिम्नास्टिक और स्विमिंग की जो ट्रेनिंग होने वाली है या वहां पे स्पर्धाएं प्रतियोगिताएं होंगी, और पंचकुला के अंदर सारे गेम होंगे, बाकी ओवरऑल, ठीक है। अब आप ध्यान देना कि ओवरऑल गेम तो पंचकुला में ही होने, लेकिन यूज किया जाएगा अंबाला और कुरुक्षेत्र के कुछ स्टेडियम का भी प्रयोग किया जाएगा। आगे बता देता हूं कि अंबाला के अंदर वॉलीबॉल की भी स्पर्धाएं होंगी, आगे क्वेश्चन आ भी जाएगा ये तो हमारे लिए। आगे बढ़ते हैं तो हाल ही में किस जिले में 30 लाख की लागत से वाटर टेस्टिंग लैब बनके तैयार हुई है, जिसमें पेयजल के साथ साथ सीवरेज के पानी की भी जांच हो सकेगी? मैंने थोड़ी देर पहले ही बताया था कि सिरसा जिले के अंदर बनी है ये 30 लाख की वाटर टेस्टिंग लैब। इससे बेनिफिट क्या होगा? एक तो पानी की गुणवत्ता चेक की जा सकेगी, पहले हिसार आना पड़ता था सिरसा वासियों को, अब सिरसा के अंदर ही चेक होगी। दूसरी बात है सीवरेज वाला पानी, सर इसको क्यों चेक करना? क्योंकि इसी पानी से खेतों में सिंचाई की जाती है, ठीक है, और सिंचाई वाले पानी को भी चेक किया जाएगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, किस यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने मैंगो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर्ड वाला कम फैट का सोया मिल्क तैयार किया है? तो मैंगो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर्ड वाला कम फैट का मिल्क तैयार किया है लुआस ने। Lala Lajpat Rai veterinary animal science university है, इस यूनिवर्सिटी ने ये मिल्क तैयार किया है। ये कम फैट का है, एक तो अच्छी बात है, फाइबर इसमें बहुत ज्यादा है, ठीक है, और यूं कहिएगा दूध का एक अल्टरनेटिव भी है। सोया मिल्क खोया मिल्क की अपेक्षा इसमें थोड़ा सा कम फैट है। अब ये वो लोग पी सकते हैं जिनको कम फैट की जरूरत होती है और फिर वो दूध से थोड़ा परहेज करते हैं, तो उनको ये बेनिफिट होगा कि दूध का तो दूध हो जाएगा, फ्लेवर भी होगा, आम का, स्ट्रॉबेरी का, ताकि थोड़ा पीने में भी आसानी हो जाएगी और पोषण इसमें बहुत ज़्यादा होंगे, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट भी बहुत ज़्यादा नहीं है, लिमिटेड है हर चीज़ इसके अंदर। लाला लाजपत राय वेटनरी यूनिवर्सिटी है कहाँ पे? ये हरियाणा के एचयू के अंदर ही इसका आपका यूं कहिएगा एक परिसर है, हिसार के अंदर स्थित है ये। प्रोफेसर गुरदयाल सिंह जो है इसकी अध्यक्षता करते हैं इस यूनिवर्सिटी की। हरियाणा के स्टेडियम अब किस स्टेडियम की तर्ज पर कम बजट में तैयार किए जाएंगे? मतलब ऐसा कौन से जगह के स्टेडियम है, वैसे वैसे स्टेडियम हरियाणा में भी बनेंगे और इवन कम बजट के भी बनेंगे। तो कंचनजंगा जैसे स्टेडियम जो है पश्चिम बंगाल के कंचनजंगा स्टेडियम की तर्ज पे हरियाणा के स्टेडियम बनेंगे, कम बजट में बनेंगे। अभी रिसेंटली हरियाणा राज्य के खेल मंत्री जिनका नाम क्या है, जिनका नाम है आपका संदीप सिंह, वो यहाँ के अवलोकन में गए थे और देखा कि कंचनजंगा स्टेडियम जो है वो कम बजट में बने हुए हैं और बहुत अच्छी तरीके से जो है यहाँ पे सुविधाएं भी उपलब्ध है। और सिलीगुड़ी में कंचनजंगा स्टेडियम का अवलोकन किया। ये स्टेडियम 1980 में बना था। यहाँ पे 11 रणजी ट्रॉफी मैच जो है वो अब तक आयोजित करवाए जा चुके हैं। हाल ही में हुए अध्ययन के अनुसार हरियाणा के 600 से अधिक आजाद हिंद फौज के सिपाहियों का रिकॉर्ड फाइलों में ही दफन बताया गया है। यह अध्ययन किया किसने है? यह अध्ययन किया है श्री भगवान फोगाट ने। ए ऑप्शन सही है। देखिएगा सुभाष चंद्र बोस ने अंग्रेजों के खिलाफ बहुत ज़्यादा लड़ाइयाँ लड़ी थी और इन्होंने एक बगावत भी शुरू की थी। हालांकि अंग्रेजों में इस वजह से ब्रिटिश सेना में बगावत हुई भी थी, लेकिन वो बगावत इस कदर चली थी कि भारतीय मूल के जितने भी व्यक्ति थे, सिपाही थे, वो धीरे धीरे जो है ब्रिटिश आर्मी को छोड़ के आज़ाद हिंद फौज में शामिल हो गए। और सुभाष चंद्र बोस की मृत्यु भी जो है अंग्रेजों से लोहा लेते ही हुई थी। लेकिन जब उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद हम आज़ाद हुए तो हमें ये शो हुआ कि सेकंड वर्ल्ड वॉर के टाइम पे सुभाष चंद्र बोस जो है या उनके साथ जितने भी सेना थे वो शहीद हो गए। लेकिन बात की आगे की बात है कि सच्चाई ये नहीं है, सच्चाई इसके अलावा भी कुछ है, क्योंकि अभी रिसेंटली 125 केस ऐसे ढूंढे गए हैं हरियाणा के अंदर ही श्री भगवान फोगाट के द्वारा, जिसमें यह बताया गया कि 600 से ज़्यादा ऐसे सैनिक थे जो ब्रिटिश फौज का हिस्सा थे और वो ब्रिटिश फौज के खिलाफ लड़ते लड़ते ही शहीद हुए थे। ऐसा नहीं है कि वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर में जो है उनका देहांत हुआ था या वो मरे थे या वो शहीद हुए थे। तो आपको मैं बता देता हूं कि हरियाणा के चरखी दादरी की ढाणी फोगाट के रहने वाले हैं श्री भगवान सिंह फोगाट, ठीक है, और बहुत सारे अध्ययन कर चुके हैं अभी तक ही ये, ठीक है। आगे बढ़ता हूं मैं। अच्छा, एक बात और इंपॉर्टेंट है कि आजाद हिंद सरकार का स्थापना दिवस मनाया जाता है 21 अक्टूबर को। क्यों मनाते हैं? क्योंकि 21 अक्टूबर 1943 को जो है सिंगापुर में आजाद हिंद सरकार या अर्जी हुकूमत आजाद हिंद के नाम से एक भारतीय अस्थायी सरकार स्थापित की थी। और जापान ने 23 अक्टूबर 1943 को आजाद हिंद सरकार को मान्यता भी दे दी थी। बोस ने अपनी आजाद हिंद फौज के साथ 4 जुलाई 1944 को बर्मा पहुंचे थे और वहीं पे ही उन्होंने एक प्रसिद्ध नारा दिया था, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आजादी दूंगा।
अब देश भर के युवा खिलाड़ी कहां पर अपने आप को तैयार कर सकेंगे? तो अब देश भर के युवा खिलाड़ी अपने आप को चंडीगढ़ के स्टेडियम में जो है वो तैयार कर सकेंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेडियम है क्योंकि देश का पहला इंडिविजुअल गोल्ड मेडल और क्रिकेट वर्ल्ड कप या यूं कहिएगा एशियन चैंपियनशिप और टोक्यो ओलंपिक का पहला कोटा, ठीक है, चंडीगढ़ से ही इसी स्टेडियम से खिलाड़ी तैयार होके आगे गए थे, ठीक है। या यूं कहिएगा हॉकी का एक अच्छा प्लेयर रुपिंदर पाल सिंह को कौन नहीं जानता भला, धर्मवीर सिंह है, ओलंपियन प्लेयर हैं, बहुत सारे प्लेयर्स हैं वो इसी स्टेडियम से खेल के आगे निकले थे और इसी स्टेडियम में अब जो है वो देश भर के बहुत सारे खिलाड़ी अपने आप को तैयार कर सकेंगे। जैसे वॉलीबॉल है, बॉक्सिंग है, जूडो है, हॉकी है, कई सारे गेम जो है यहाँ पे तैयार कर सकेंगे। इसके लिए स्पेशली जो है कोच वगैरह जो है उनको भी नियुक्त किया जाएगा। उर्दू अदब के महान शायर जिन्हें चांद भी कहा जाता था, जिनका हाल ही में निधन हो गया, इनका नाम क्या है? इनका नाम है महेंद्र प्रताप और इनका भी हाल ही में निधन हो गया, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं ये, ठीक है। अंबाला शहर के रहने वाले थे और इनका भी हाल ही में निधन हो गया। हरियाणा सरकार एवं हरियाणा उर्दू अकादमी ने इन्हें दो साल पहले ही अकादमी की तरफ से फ़ख्र ए हरियाणा सम्मान से नवाजा था। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनकी बहुत सारी रचनाएं हैं, उर्दू अदब और हरियाणा, हर्फ ए राज, जख्म आरजुओं के, उर्दू की सातवीं किताब, उर्दू की सातवीं किताब, हाली पानीपति की गजलें, आजार ए गम इश्क, हर्फ ए आशाना, दूध की कीमत, उजालों के सफ़ीर, निशान ए कलम, जाते हुए लम्हों, ये सारे के सारे इनकी प्रमुख रचनाएं रही है, जिसमें से पहली बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उर्दू अदब और हरियाणा और हरियाणा के जीके से इनका क्वेश्चन पूछा जा सकता है। महेंद्र प्रताप को हरियाणा अवार्ड, सैयद मुजफ्फर हुसैन बरनी अवार्ड, इसके अलावा बहुत सारे सरकारी और गैर सरकारी संस्थाएं इन्हें सम्मानित की जा चुकी है, कर दी जा चुकी है। अगला क्वेश्चन हमारा जो कि बेहद बेहद इंपॉर्टेंट है, एनीमिया। एनीमिया क्या होता है? खून की कमी से होने वाला रोग है। एनीमिया मुक्त भारत अभियान में हरियाणा ने देश भर में कौन सा स्थान हासिल किया है? तो एनीमिया मुक्त भारत अभियान में हरियाणा ने जो है भारत भर में पहला ही स्थान हासिल किया है। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, ठीक है। एक बार फिर से पिछले साल भी हम लोग पहले स्थान पे थे, इस बार भी जो है 28 राज्यों की सूची में हम लोग पहले ही स्थान पे हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है। और हरियाणा की रैंकिंग आपको बता देता हूं कितनी है, 46.7 है, ये बात भी आप याद कर लीजिएगा। हरियाणा मातृ मृत्यु दर के मामले में पूरे भारत भर में ग्यारहवें स्थान पे है, ये बात भी आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। हरियाणा के अंदर बेसिकली क्या है कि ये आपकी प्रिवेंटेबल डिजीज के लिए बहुत सारे वैक्सीनेशन चल रही है, यूं कहिएगा आप लोग इंजेक्शंस वगैरह 12 वैक्सीन्स के टीके लगाए जाते हैं। टीकाकरण की सेवाएं बहुत अच्छी है हरियाणा के अंदर, इसी वजह से जो है ये हरियाणा का नाम आया है पहले स्थान पे। 22 अक्टूबर 2020 को हरियाणा लोक सेवा आयोग के चेयरमैन रंजीत कुमार पंचनंदा सेवानिवृत्त हो जाएंगे। वे किस बैच के आईपीएस, ये आईएएस गलत लिखा गया, ठीक है, आईपीएस अधिकारी हैं। कौन से बैच के आईपीएस अधिकारी हैं ये? तो ये है उन्नीस सौ तिरासी बैच के पश्चिम बंगाल कैडर के आईपीएस अधिकारी, और ये जो है हरियाणा लोक सेवा आयोग के जो है चेयरमैन रहे थे, और ये 25 जुलाई 2019 को इनको चेयरमैन का पद मिला था और अब जो है ये रिटायर हो चुके हैं। ठीक है, तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। अगला क्वेश्चन जो हमारा क्या रहेगा, अगला क्वेश्चन हमारा रहेगा यहां पे क्या कि हरियाणा सरकार ने बड़ा कदम उठाते हुए राज्य में किन की जमीनों के अलग कलेक्टर रेट तय किए हैं। तो हरियाणा सरकार ने बड़ा कदम उठाते हुए हर गांव के जो जमीन होगी उनके लिए अलग से कलेक्टर रेट जो है वो तय कर दिए गए हैं। तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, हमारे एग्जाम के लिए जरूर पूछा जा सकता है। सरकार ने गांव की जमीनों के लिए कलेक्टर रेट के लिए कदम उठा दिया है। ठीक है, अब क्या होगा कि आने वाले कुछ दिनों में जमीनों के कलेक्टर रेट तय होंगे, फिक्स रेट होंगे। तो इससे यूं कहिएगा आप लोग कि जमीनों की रजिस्ट्री जिनकी भी नहीं हुई है ना, अब उनकी जमीन की रजिस्ट्री होगी। सरकार का बेनिफिट इसमें क्या है मैं बताता हूं आपको। देखो, सरकार का बेनिफिट है कि सरकारी खजाना का राजस्व बढ़ेगा इसमें। अब क्या होता है कि कलेक्टर रेट तय हो जाएंगे तो उससे कम पर जमीनों की रजिस्ट्री हो ही नहीं सकेगी। अब तक क्या होता था कि जैसे मान लेते हैं किसी की जमीन 5 लाख रुपए की बेची है तो वह उसे कागजों में मात्र हो सकता है 2 लाख रुपए का भी दिखाए, तो उसकी रजिस्ट्री उस हिसाब से होती है। लेकिन अब तो ऐसा नहीं होगा, कलेक्टर रेट तय हो गया तो उसी रेट पे वो बेची जाएगी और फिर उसी हिसाब से रजिस्ट्री होगी। इससे सरकारी राजस्व जो है वो बढ़ेगा, सरकार का इसमें ये बेनिफिट होने वाला है। हरियाणा में किस योजना के तहत 50 पुलिस कर्मियों के परिवारों को सरकारी नौकरी दी जाएगी? तो 50 पुलिस कर्मियों के परिवारों को सरकारी नौकरी दी जाएगी। इस योजना का नाम है एक्स ग्रेशिया योजना। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है किसी परिवार के अंदर किसी आ, के पिता का माता का निधन हो जाता है, अगर वो सरकारी नौकरी लगे हुए हैं तो उनकी जगह पे जो है ये सरकारी नौकरी दी जाएगी। हालांकि इसे पहले बंद कर दिया गया था, लेकिन विधानसभा चुनाव से ठीक पहले इसे दोबारा चालू कर दिया गया। यहाँ पे थोड़ा क्या होता है कि कंडीशंस लगा दी गई है जरूर कि जैसे मान लेते हैं कोई मरा है, सरकारी नौकरी लगा हुआ है, लेकिन कम से कम 5 साल तक उसने सरकारी नौकरी की हुई होनी जरूरी है। तो मान लेते हैं कि ज्वाइन किया, ज्वाइन करते अगर 2 साल के बाद में मर गया और उसके बाद में उनके आश्रितों को नौकरी नहीं मिलेगी, कम से कम उसने 5 साल तक की जॉब की होनी जरूरी है। और इधर वो 52 साल से ऊपर भी नहीं जाना चाहिए, ठीक है।
अगर बावन साल से ऊपर हो गया तो भी एक्स ग्रेशिया का लाभ नहीं मिलेगा, क्योंकि फिर वो आगे साठ साल तक तो फिर आगे उनके रिटायरमेंट की उम्र के नज़दीक चला जाता है वो, ठीक है। तो ये याद कर लेना एक्स ग्रेशिया पॉलिसी, इसका मतलब कर्मचारियों की मृत्यु पर उनके आश्रितों को सरकारी नौकरी मिलना। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, महारा गांव जगमग गांव योजना के तहत अब हरियाणा के करीब सात हजार, पूरे तो सात हजार नहीं है, ठीक है, पूरे तो थोड़े से कम है, यहाँ पे अड़सठ सौ इकतालीस गांव हैं, लेकिन तकरीबन सात हजार गांव में सैंतालीस सौ पचास गांवों में इस समय चौबीस घंटे बिजली मिल रही है। करीब सौ गांवों की प्रक्रिया शुरू हुई है। यह योजना किस गांव से शुरू हुई थी? आपसे सवाल पूछा कि महारा गांव जगमग गांव योजना कहां से शुरू हुई थी? तो महारा गांव जगमग गांव योजना जो है वो दो हज़ार पंद्रह में दयालपुरा, कुरुक्षेत्र का गांव है दयालपुरा, वहां से शुरू हुई थी, ठीक है। और तब से लेके अब तक ये लगातार काम कर रही है योजना, और इसका लक्ष्य है कि आने वाले टाइम में जो है चौबीस घंटे बिजली उपलब्ध करवाना हरियाणा के सभी गांवों में। इसका सत्तर परसेंट काम तो पूरा भी हो चुका है अभी तक, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि अगले साल हरियाणा में हो रही खेलो इंडिया यूथ गेम के लिए अंबाला को अब किस खेल की प्रतियोगिता की मेजबानी मिल गई है? अभी मैंने आपको बताया बैडमिंटन की मेजबानी मिल गई है अंबाला को, तो ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फुटबॉल की तो खैर पहले मिली हुई ही हुई थी, ठीक है, स्विमिंग पूल वगैरह जिम्नास्टिक की, अब बैडमिंटन की ओर मिल चुकी है। हरियाणा में अब अवैध खनन पर रोक लगाने के लिए माइनिंग मिनिस्टर फ्लाइंग स्क्वाड का गठन करने की घोषणा किसने की है? तो माइनिंग मिनिस्टर फ्लाइंग स्क्वाड की जो गठन करने की घोषणा की है मूलचंद शर्मा ने, जो कि हरियाणा की परिवहन मंत्री हैं, ठीक है। इससे क्या होगा? इससे होगा ये कि छापेमारी का काम किया जाएगा, अवैध खनन जहां पे भी हो रही है उसको रोका जाएगा। इसके लिए जो है असिस्टेंट माइनिंग इंजीनियर की नियुक्ति होगी, माइनिंग इंस्पेक्टर की नियुक्ति होगी, ठीक है, ताकि जहां पे भी अवैध खनन हो रहा है उसको रोका जा सके। अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा उर्दू अकादमी पंचकुला के निदेशक डॉक्टर चंद्र त्रिखा ने श्री अशोक नादिर द्वारा लिखित किस उर्दू पुस्तक का विमोचन किया है? तो ए ऑप्शन है राहगीर, गजल, सपने, इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है गजल। गजल नामक पुस्तक जो है इसका विमोचन किया है। बी ऑप्शन सही है। इसमें क्या है, इस किताब में गजल्स को कैसे लिखा जाता है। मान लेते हैं कि मुझे गजल लिखनी है, तो गजल लिखने के तरीके सारे के सारे इस किताब में समझाए गए हैं, बताए गए हैं। हाल ही में आलोक वर्मा ने हरियाणा लोक सेवा आयोग के चेयरमैन की शपथ ली है, चेयरमैन पद की शपथ ली है। अभी आपको मैंने बताया कि आर के साहब तो रिटायर हो गए बाईस अक्टूबर को, तो तेईस अक्टूबर को बन गए थे कौन? ये बने थे आलोक वर्मा। आलोक वर्मा का कार्यकाल कितने साल का होगा? ये क्वेश्चन बेहद बेहद इंपॉर्टेंट होते हैं ऐसे वाले। और आर के साहब का कार्यकाल होने वाला है आगे आने वाले छह साल तक का कार्यकाल। ए ऑप्शन सही है। जो बच्चा सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहा है उनके लिए ऐसे क्वेश्चन बड़े जरूरी होते हैं, क्योंकि ये कहीं पे आपको लिखे नहीं मिलते हैं, क्योंकि काफ़ी डेप्थ हो जाती है कि किसी लोक सेवा आयोग को, को भी आप पढ़ें कहीं, तो ऐसे करंट अफेयर से ही आपको चीज़ें सीखने को मिलेगी। इनको राज्यपाल सत्यदेव नारायण आर्य ने जो है इनको शपथ दिलाई है, ये बात आप जरूर याद रखिएगा, ठीक है। आलोक वर्मा अभी तक जो है वो टूर विभाग की जिम्मेदारी निभा रहे थे, ठीक है। आगे जाते हैं तो किस थे की खुदाई के लिए पुरातत्व विभाग ने 35 करोड़ का प्रोजेक्ट बनाया है? कौन सी थे है उसकी खुदाई के लिए 35 करोड़ का प्रोजेक्ट बनाया है? तो इस थे का नाम है अग्रोहा। थे का मतलब एक टीला टाइप का होता है और उसकी खुदाई के लिए 35 करोड़ का प्रोजेक्ट बनाया है। और 20 जनवरी से जो है इसका सर्वे किया जा रहा है, 2020 से ही, 20 जनवरी 2020 से इसका सर्वे लगातार चल रहा है। अब धीरे धीरे अग्रोहा में संग्रहालय बनाया जाएगा, ठीक है। और महाराजा अग्रसेन की राजधानी होने के कारण हिसार का नाम जो है ना केवल पूरे भारत में बल्कि पूरे विश्व में जो है वो नाम शामिल है, इसी वजह से ही। अग्रोहा कैसे बसा था, कैसे यहाँ का रहन सहन था, इन सभी के बारे में जानकारी लेने के लिए जो है यहाँ का उत्खनन होगा, इस टीले की खुदाई होगी, ठीक है, और फिर यहाँ पे जो है जानकारी वगैरह ली जाएगी। कई सारे पिलर वगैरह भी यहाँ पे मिले थे पहले खुदाई के दौरान, ठीक है। 1938 से उनतालीस में अग्रोहा के विशेष एक टीला है उसकी खुदाई हुई थी शुरुआत में, ठीक है। फिर वहाँ पे कुछ ईंटें वगैरह भी मिली थी उस दौरान। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा कि एनडीआरआई और वैज्ञानिक, कहाँ के वैज्ञानिक, खालिस्तान होना था यहाँ पे, एनडीआरआई और खालिस्तान के वैज्ञानिकों ने क्लोन से मुर्रा नस्ल के नौ कटड़े तैयार किए हैं। तो एनडीआरआई और के साथ में केंद्रीय भैंस अनुसंधान संस्थान, इन दोनों ने मिलकर जो है मुर्रा नस्ल के नौ कटड़े तैयार किए हैं। ये अब तक क्या होता है कि 6 से 8 किलोग्राम पर किलोग्राम जो है वो भैंस की दूध की एवरेज है, ठीक है, लेकिन इसे बढ़ा के 10 से 12 किलोग्राम तक जो है वो किया जाएगा। केंद्र सरकार 2022 तक किसानों की आय जो है वो दुगना करने का प्रयास कर रही है, इसी वजह से जो है ये क्लोनिंग टेक्निक से कटड़े वगैरह तैयार कर रही है। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है ये हमारे लिए। अगला क्वेश्चन है कि हरियाणा का पहला ऑल वेदर स्विमिंग पूल किस जिले में बन रहा है? तो हरियाणा का पहला ऑल वेदर स्विमिंग पूल जो है वो बनाया जा रहा है। अब देखो ऑल वेदर का मतलब क्या होता है, पहले तो ये समझते हैं। ऑल वेदर का मतलब है कि हर प्रकार के टेम्परेचर जो है उसको एडजस्टेबल। जैसे मान लेते हैं सर्दी आ गई तो पानी के अंदर हीटर लगे होंगे, आ, पानी को जो है वो गर्म कर दिया जाएगा। गर्मी आ गई तो पानी गर्म होगा तो उसके लिए जो है उसमें आपके आ, क्या कहते हैं वेंटिलेशन के लिए जो है पंप वगैरह लगाए जाएंगे ताकि पानी का टेम्परेचर जो है एक नॉर्मल सा रहे। तो पानी के टेम्परेचर को मेंटेन रखने के लिए all weather swimming pool Haryana के अंबाला कैंट के अंदर बनाया जा रहा है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। तो कैंट के वॉर हीरोज मेमोरियल स्टेडियम में 30 करोड़ रुपए की लागत से बन रहा है ये ऑल वेदर स्विमिंग पूल। इसका पैंसठ परसेंट काम पूरा भी हो गया है। 31 मार्च से पहले जो है अगला 35 परसेंट काम भी इसका पूरा हो जाएगा।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि बैक्टीरियोलॉजिकल फूड टेस्टिंग किट हाल ही में किस यूनिवर्सिटी ने बनाई है? तो बैक्टीरियोलॉजिकल फूड टेस्टिंग किट जो है हाल ही में पीएयू यानी कि पंजाब एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ने बनाई है। इसका मतलब क्या है सर? इसका मतलब है कि हमारे खाने में कौन से खतरनाक बैक्टीरिया है उनका अब आसानी से पता लगाया जा सकता है। ठीक है, बड़े चमकदार खाना होता है, भोजन होता है या कुछ भी चीज़ें मिठाई वगैरह है, उनको जो है इसका इससे आसानी से पता लगाया जा सकता है। बेसिकली होगा क्या, इसके अंदर एक छोटी सी शीशी है, इसके अंदर कुछ खाने का टुकड़ा डाल दो और एक या दो दिन के बाद में उसका कलर चेंज हो जाएगा। उस कलर के हिसाब से एक चार्ट मिलेगा साथ में, उस चार्ट में मैच करके देख सकते हो खाना हमारे लिए अच्छा था या बुरा था। सौ डेढ़ सौ रुपये की किट मिलेगी, ज़्यादा नहीं मिलेगी। ठीक है, और इस किट को बनाया किसने है? माइक्रोबायोलॉजी विभाग के principal scientist doctor Parampal Kaur Sahota ने इसे बनाया है। और पीएयू जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी, ये बात भी आप याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, राज्य सरकार ने अब कितने मीटर ऊंचाई तक भवन निर्माण करने के लिए अग्निशमन उपकरण लगाने की छूट दी है? देखिएगा, पहले ये 15 मीटर तक इसकी हाइट थी, लेकिन अब साढ़े सोलह मीटर तक अगर कोई बिल्डिंग बनाते हैं तो जो है उसमें अग्निशमन यंत्र यानी कि उसके अंदर कोई भी फायर ब्रिगेड वाले उपकरण नहीं लगाने होंगे। पहले अब क्या था कि चार मंजिलें तक बनाते थे, अब पांच मंजिल तक बिल्डर्स बना सकते हैं। ऐसा तो नहीं है कि पहले भी पांच नहीं बना सकते थे, बना सकते थे, लेकिन वो पांचवा बनाते तो 20 लाख रुपए एक्स्ट्रा लग जाते, क्योंकि उसमें फिर वो आपके सारे अग्निशमन यंत्र लगाने पड़ते। अब उनमें नहीं लगाने पड़ेंगे। हालांकि ये कोई अच्छी बात नहीं है, बुरी बात ही है, ये तो सेफ्टी के लिए ही होते हैं। ठीक है, खैर पता नहीं सरकार ने ऐसा क्यों फैसला लिया। हरियाणा खादी एवं ग्रामोद्योग बोर्ड को उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने दस हजार मुड्डे तैयार करने को कहा है, जिन्हें पंचायत एवं विकास विभाग द्वारा गांव में पहुंचाया जाएगा। हाल ही में इस बोर्ड के नए चेयरमैन कौन बने हैं? अभी आपको मैंने थोड़ी देर पहले बताया, इसके नए चेयरमैन बने हैं रामनिवास सुरजाखेड़ा, और रामनिवास सुरजाखेड़ा बने हैं हरियाणा विकास बोर्ड या यूं कहिएगा हरियाणा खादी ग्रामोद्योग विकास बोर्ड के चेयरमैन बने हैं। और इसी बोर्ड को कहा गया है कि दस हजार मुड्डे बनवाए जाए, ठीक है, ऐसे बैठने के लिए, जो कि गांव पंचायतों तक पहुंचाया जाए। ताऊ देवीलाल की तर्ज पे उन्होंने भी कुछ ऐसा ही किया था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि चोटिल खिलाड़ियों के लिए कितने जिलों में इंजरी सेंटर है खोले जाएंगे? तो चोटिल खिलाड़ियों के लिए पंचकुला, गुरुग्राम और हिसार यानी कि तीन जिलों के अंदर जो है वो इंजरी सेंटर खोले जाएंगे। इंजरी सेंटर का मतलब है उनकी चोट का इलाज होगा। ऐसा हरियाणा में सर पहले भी कभी था कहीं? बिल्कुल था। हरियाणा के रोहतक में है, सबसे पहले रोहतक पीजीआई में, वहां पे एक जूडो प्लेयर है और रितु, जिनका बार बार कंधा उतरने की समस्या के चलते वहां पे उनका ऑपरेशन हुआ था। और के साथ ही हरियाणा सरकार खिलाड़ियों को स्टेडियम में हाई लेवल प्रोटीन भी देगी, जैसे दूध है, पनीर है, ये प्रोटीन वाली चीजें भी खिलाड़ियों को दी जाएगी।
एचएयू ने हाल ही में एग्री स्टार्टअप्स को बढ़ावा देने के लिए किसके साथ एमओयू पे हस्ताक्षर किए हैं? तो एचएयू ने हाल ही में एग्री स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए एबिक सेंटर के साथ में जो है एमओयू पे हस्ताक्षर किए हैं। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। इस के दौरान जो है एचएयू के कुलपति जिनका नाम प्रोफेसर समर सिंह है वो इसमें शामिल थे। इसमें क्या होगा कि हरियाणा कृषि विश्वविद्यालय ये चाहता है कि स्वरोजगार को बढ़ावा मिल सके। एबिक सेंटर जो है ना एचईयू के अंदर, जिसका फुल फॉर्म है एग्री बिजनेस इंक्यूबेशन सेंटर। अब इन दोनों समझौते के बाद क्या होगा कि एबिक सेंटर की सुविधाएं हैं वो एचईयू के स्टूडेंट ले सकते हैं, एचईयू वाले स्टूडेंट जो है और एचईयू की सुविधाएं हैं वो एबिक वाले स्टूडेंट ले सकते हैं। तो ये एक इंपॉर्टेंट बात होगी यहाँ पे। और एचईयू की स्थापना दो फरवरी उन्नीस सौ सत्तर को हुई थी, ये बात तो खैर आपको पता ही है। हरियाणा के किस बेटे को इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स ने यंगेस्ट नेवी आर्टिस्ट 2019 से सम्मानित किया है? तो यंगेस्ट नेवी आर्टिस्ट 2019 से सम्मानित किया है आदि पिरे पिरे को। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। पेंटिंग की वजह से 14 साल का बच्चा है ये, ठीक है, और इसको जो है आदि पिरे को कला के क्षेत्र में अच्छे रंग भरने के क्षेत्र में इनको सम्मानित किया गया है यंगेस्ट नेवी आर्टिस्ट 2019 सम्मान से, ठीक है। और दुबई के अंदर भी इन्होंने बहुत सारी प्रतिभाओं में जो है शामिल हुए थे ये 2018 के अंदर। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि हाल ही में हुए सर्वे के अनुसार देश के सबसे अधिक टीबी मरीज कहां पे है? तो अभी रिसेंटली सर्वे हुआ था जिसमें सबसे ज्यादा टीबी मरीज जो है वो चंडीगढ़ के अंदर है, ठीक है। चंडीगढ़ के अंदर टीबी मरीज है पर वो कितने हैं, ठीक है, तो चंडीगढ़ के अंदर एक लाख लोगों पे 606 मरीज जो है वो टीबी के हैं। तो ये एक थोड़ी बात याद करने वाली है। सिटी ब्यूटीफुल के अंदर डब्ल्यू एच ओ ने ये सर्वे किया है। भारत में करीबन छब्बीस दशमलव नौ जीरो लाख टीबी के मरीज हैं, जिसमें चंडीगढ़ में एक लाख पे 606 है। अच्छा, चंडीगढ़ में तो इतने हैं, लेकिन चंडीगढ़ के बाद दिल्ली का नंबर आता है, दिल्ली में एक लाख लोगों पे 575 है, ठीक है। उसके बाद पुडुचेरी का नंबर आता है, 314 लोग हैं एक लाख लोगों के ऊपर, ठीक है। और उसके बाद में जो पूरे देश की औसत कितनी है, एक लाख लोगों पे 177 है, ठीक है। सर यही आंकड़ा जो है हरियाणा में कितना है, तो हरियाणा में 255 का है, हिमाचल में 235 का है, पंजाब में 196 का है, ठीक है। तो ये सारी बातें आपको याद रखनी है, इस वाले क्वेश्चन से इंपॉर्टेंट जरूर है ये। रोहतक की किस बेटी को इंटरनेशनल गर्ल्स एक्सीलेंसी अवार्ड मिला है? रोहतक की बेटी है जिसका नाम है खुशी हुड्डा, और खुशी हुड्डा को इंटरनेशनल गर्ल्स एक्सीलेंसी अवार्ड मिला है। गोल्फ की खिलाड़ी है ये, ठीक है, इसी वजह से गोल्फर के ही क्षेत्र में जो है इन्हें इंटरनेशनल एक्सीलेंसी अवार्ड 2020 प्राप्त हुआ है। राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 2020 भी जो है दिया था, और ये रोहतक के सांगी गांव की रहने वाली है, ये बात भी आप साथ के साथ याद कर सकते हैं, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि हरियाणा में मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव किसे बनाया गया है? तो हरियाणा में मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव, ऐसे क्वेश्चन तो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। हरियाणा में मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव बनाया गया है वी उमाशंकर को। ए ऑप्शन सही है, जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं, यही है वी उमाशंकर। तैंतीस आईएएस अधिकारियों का तबादला हुआ, उसमें से जो है इनका नाम काफी इंपॉर्टेंट है। अमित अग्रवाल मुख्यमंत्री के उप प्रधान सचिव होंगे, ये बात भी आप जरूर याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं तो बिजली निगम के सीएमडी जिनका नाम है शत्रुजीत कपूर को अब कौन से विभाग का प्रधान सचिव? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी, ठीक है, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बिजली विभाग के बहुत ही अच्छे यूं कहिएगा आप लोग अधिकारी, इनके चलते हरियाणा में भ्रष्टाचार न के बराबर ही रह गया बिजली डिपार्टमेंट के अंदर। तो शत्रुजीत कपूर को अब परिवहन विभाग के अंदर भ्रष्टाचार मिटाने के लिए सीएमडी बनाया गया है या प्रभार का यूं कहिएगा आप लोग सौंपा गया है, पद सौंपा गया है प्रभार का इन्हें, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट चीज रहेगी। अब आपके मन में ये आया कि शत्रुजीत कपूर तो बिजली विभाग से हट गए, तो अभी बिजली विभाग के कौन एमडी बने हैं? इनका नाम है शशांक आनंद। तो ये जरूर इंपॉर्टेंट है, दो हज़ार छह बैच के जो है आईपीएस अधिकारी है शशांक आनंद। आगे जा रहे हैं तो राजेश खुल्लर के स्थान पर किस सीनियर आईएएस अधिकारी को सूचना एवं जनसंपर्क तथा भाषा विभाग की अतिरिक्त मुख्य सचिव की दोबारा से जिम्मेदारी सौंपी गई है? अब देखो राजेश खुल्लर तो चले गए हैं वर्ल्ड बैंक में, ठीक है, एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर के पद पे, उनकी जगह पे सीनियर आईएएस अधिकारी जनसंपर्क विभाग तथा भाषा विभाग की मुख्य सचिव, और इनको दोबारा से जिम्मेदारी मिली है और राजेश खुल्लर के जगह पे भी काम करेंगी। इनका नाम है धीरा खंडेलवाल। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, आपको फोटो में दिखाई दे रही होंगी, यही है धीरा खंडेलवाल, ठीक है। आगे जाता हूं, अगला क्वेश्चन है कि हिसार एयरपोर्ट के मौजूदा रनवे की लंबाई चार हजार फुट है, अब इसे बढ़ा के अंतरराष्ट्रीय मानकों के हिसाब से कितने फुट तक बढ़ाया जाएगा? इसे बढ़ाया जाएगा नौ हजार फीट तक बढ़ाया जाएगा, और हालांकि इसे कोशिश और की जाएगी प्लस हजार और करने की, यानी कि टोटल इसे दस हजार तक ले जाने की कोशिश है, लेकिन पहले चरण में इसे नौ हजार फीट तक बढ़ाया जाएगा। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। और हिसार एयरपोर्ट पर बोइंग तीन सात सौ सैंतीस प्लेन और एयरबस ए तीन सौ बीस विमानों को भी जो है उतारा जा सकता है। अभी रिसेंटली सत्ताईस अक्टूबर को जो है यहाँ पे भूमि पूजन हुआ था, जिसमें अध्यक्षता की थी हमारे हरियाणा के मुख्यमंत्री और के साथ में उप मुख्यमंत्री, उन दोनों के द्वारा ही भूमि पूजन का काम हुआ था। और एक और इंपॉर्टेंट बात हुई थी इसी दौरान, हिसार पर एयरपोर्ट पर एक बिजनेस मीट हुई थी, उसमें हरियाणा में अमेरिका की तीस बड़ी एविएशन कंपनी जो है वो प्रोजेक्ट लगाने को तैयार है। तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट बात हो सकती है हरियाणा के लिए।
गुरुग्राम, रोहतक, करनाल और किस जिले के मंडल आयुक्त को हाल ही में बदल दिया है भाई? तो गुरुग्राम, रोहतक, करनाल और हिसार जिले के मंडल आयुक्त को बदल दिया, ए ऑप्शन सही है। अब देखिएगा करनाल में मंडल आयुक्त विनीत गर्ग को हटा के आ, उनके स्थान पर हरियाणा बीज विकास निगम के प्रबंध निदेशक संजीव वर्मा को बनाया। रोहतक में डी सुरेश की जगह पे अनिता यादव, हिसार में विनय सिंह की जगह पे सचिव चंद्रशेखर, सचिव बनाया गया, चंद्रशेखर को बनाया गया, ठीक है, चंद्रशेखर इनका नाम है। और गुरुग्राम के जो है अशोक सांगवान को हटाकर राजीव रंजन को बनाया गया। तो ये थोड़ी सी इंपॉर्टेंट चीज है। बाकी और बहुत सारे अधिकारी इनको इधर से उधर किया गया, तो आप इन्हें पढ़ सकते हैं पीडीएफ फाइल के अंदर बाद में, ठीक है। या डेली करंट अफेयर में आप लोगों ने पढ़ ही लिया होगा, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था ये। सोलहवां क्वेश्चन हमारा है कि महामारी के इस दौर में बीमारियों से लड़ने के लिए सरकार अब इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में हल्दी और मसाला फ्लेवर युक्त क्या तैयार करेगी? हल्दी और मसाला फ्लेवर युक्त गुड़ तैयार करने वाली है हरियाणा सरकार, और ये गुड़ जो है वो आपकी चीनी मिलें तैयार करेगी। कहां पे? पहले चरण में कैथल, महम और पलवल की चीनी मिलें तैयार करेंगी। इससे बेनिफिट क्या होगा? इससे एक तो बेनिफिट होगा कि जितनी भी चीनी मिलें घाटे में चल रही है वो उबर जाएंगी। दूसरा बेनिफिट होगा कि जितने भी हरियाणा के व्यक्ति विशेष है उनकी इम्यूनिटी में भी बहुत ज्यादा जो है वो बेनिफिट मिलेगा। के साथ में चीनी मिलें छोटे छोटे पाउच भी बनाएगी चीनी के, जो कि रेस्टोरेंट वगैरह के अंदर काम आएंगे। हरियाणा सरकार ने खालिस्तान बनवाने की प्रक्रिया में एक अहम परिवर्तन किया है। तो हरियाणा सरकार ने परिवार पहचान पत्र, ट्रिपल पी इसको कहते हैं, जिसकी जिसको पंचकुला से शुरू किया गया था, इसको बनवाने में एक थोड़ा सा चेंज किया है। पहले क्या होता था कि घर के सभी सदस्यों को जाना पड़ता था, लेकिन अब किसी एक मेंबर को जाना होगा, आधार कार्ड को ले जाए साथ में सभी मेंबर्स का, और वो सबका जो है पहचान पत्र बनवा सकेगा। पहचान पत्र परिवार क्यों जरूरी है? क्योंकि आने वाले टाइम में स्कूल कॉलेज में एडमिशन के टाइम पे मांगा जाएगा, बैंक में खाता खुलवाने के टाइम पे मांगा जाएगा, ठीक है, और किसी भी सरकारी कामकाज में इसका होना बहुत जरूरी होगा। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने 27 अक्टूबर को 21 जिलों में कितने करोड़ की लागत से बने प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है? 21 जिलों में, क्योंकि 22वां सोनीपत है, सोनीपत में आचार संहिता इसलिए उसको छोड़ दिया। 27 अक्टूबर को सरकार का एक साल पूरा हुआ था दूसरे फेज का, इसलिए 888 पॉइंट समथिंग करोड़ जो है, तकरीबन आप कह सकते हो आठ सौ नवासी भी कह सकते हो, ठीक है, इतने करोड़ के प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया है। देखो टोटल 306 प्रोजेक्ट थे 1848 करोड़ के, ठीक है, इसमें से 140 प्रोजेक्ट का तो उद्घाटन हुआ कंप्लीट होने के बाद में, 888 889 करोड़ कह दीजिएगा। 166 प्रोजेक्ट जो कि नौ सौ उनसठ करोड़ के हैं उनकी नींव रखी गई है, ठीक है, आने वाले टाइम में वो बन के तैयार हो जाएंगे।
अब की बार हरियाणा दिवस को किसके रूप में मनाया जाएगा? तो आज हरियाणा दिवस और हरियाणा दिवस को खेल दिवस के रूप में जो है वो सेलिब्रेट किया जाएगा। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये घोषणा की है हरियाणा के जो आपके खेल राज्य मंत्री है जिनका नाम है संदीप सिंह, ठीक है। क्योंकि खेलों की गतिविधियां कोरोना के कारण ठप पड़ी थी, इसलिए जो खेलो इंडिया यूथ गेम है उनके गेम आज से शुरू हो रहे हैं, उनकी ट्रेनिंग आज से शुरू हो रही है, इस वजह से इसको मनाया जाएगा खेल दिवस के रूप में। आगे बढ़ते हैं तो हरियाणा राज्य में पहली बार एमएसपी पर किस फसल की खरीद होने वाली है? तो पहली बार मिनिमम प्राइस पे, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे जो है मूंगफली की खरीद होगी हरियाणा के अंदर। ऐसा हरियाणा के अंदर पहले कभी नहीं हुआ था। बावन सौ पिचहत्तर रुपए एमएसपी रखा गया है मूंगफली का। हरियाणा में किस अनुसंधान केंद्र ने प्याज की महज पिचहत्तर दिनों में तैयार होने वाली किस्म बनाई है? तो प्याज की महज पिचहत्तर दिनों में तैयार होने वाली किस्म बनाई है एनएचआरडीएफ ने, ठीक है, एनएचआरडीएफ ने, यानी कि राष्ट्रीय बागवानी अनुसंधान एवं विकास प्रतिष्ठान क्षेत्रीय केंद्र ने इसकी स्थापना। और दूसरी बात, इस प्याज की किस्म का नाम क्या है? प्याज की किस्म है NHO 920, national horticulture research and development establishment regional centre. इसका पूरा फुल फॉर्म है, थोड़ा सा लंबा जरूर है पर याद जरूर कर लेना। इस फसल की या यूं कहिएगा इस किस्म की एक अच्छी बात है, कम दिनों में तैयार होगी, ज्यादा पैदावार मिलेगी इस किस्म से। अगला क्वेश्चन, स्वच्छ भारत अभियान के तहत हरियाणा के ग्रामीण क्षेत्र को कौन सा पुरस्कार मिला? सो स्वच्छ भारत अभियान के तहत हरियाणा के ग्रामीण क्षेत्र को पहला ही पुरस्कार मिला है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। हरियाणा के अंदर पढ़े लिखे लोग चुन के आए हैं पंचायतों में, इस वजह से हरियाणा के ग्रामीण क्षेत्रों को लाभ हो रहा है। नॉर्दर्न रेलवे के पहले कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सेंटर को किस रेल मंडल कार्यालय में स्थापित किया गया है? तो नॉर्दर्न रेलवे का पहला कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सेंटर को अंबाला रेल मंडल के अंदर जो है वो शामिल किया गया है। ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो कि आपको याद रखना है, ठीक है। पहले क्या होता था कि जो नॉर्मल टेस्ट लेते थे तो ऑफलाइन में टाइम लगता था, लेकिन अब क्या हो रहा है कि टाइम नहीं लगेगा, ऑनलाइन में रिजल्ट जल्दी आएगा। और इसका, इसको स्थापित करने का मतलब मुख्य श्रेय जाता है रेलवे बोर्ड के सीईओ या अध्यक्ष जिनका नाम है वीके यादव, विनोद कुमार यादव। अंबाला के बारे में तो आप पहले भी कई बार पढ़ चुके हो, ठीक है। अंबाला एक रियासती मुख्यालय था जिसकी स्थापना संगत सिंह ने सत्रह सौ तिरसठ में की थी। अठारह सौ बयालीस में अंबाला को शिमला के अधीन किया गया और जिले के रूप में अंबाला का गठन अंग्रेज के शासनकाल अठारह सौ सत्ताईस में हुआ था। उस समय इसकी छह तहसीलें थी, जैसे अंबाला, जगाधरी, रोपड़, खरड़, नारायणगढ़, नालागढ़, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। राज्यपाल की सचिव जी अनुपमा को किस विभाग का प्रधान सचिव का जिम्मा मिला है? तो राज्यपाल की सचिव जी अनुपमा को वन्य एवं वन्य जीव विभाग का प्रधान सचिव का जिम्मा मिला है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। अभी रिसेंटली बहुत सारे ट्रांसफर हुए हैं उन्नीस आईएएस अधिकारियों का, ठीक है, तो आप इनको पढ़ सकते हैं पीडीएफ में।
हड़प्पा कालीन लोग खट्टी दाल, केला और शहद से बने मीठे चावल खाते थे। हाल ही में हरियाणा के आ, खालिस्तान कौन सी जगह पे खुदाई के दौरान इनके अवशेष ज्ञात हुए हैं? तो ये अवशेष प्राप्त हुए हैं राखी गढ़ी से। ए ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, ठीक है। और एक इंपॉर्टेंट बात आपको मैं बता देता हूं कि राखी गढ़ी में पहली बार हरियाणा दिवस यानी कि आज ही पे जो है हेरिटेज वॉक आयोजित होने वाली है यहाँ पे, ठीक है। हेरिटेज वॉक में क्या होने वाला है, बहुत सारे व्यंजन हो गए जो हड़प्पा के लोग खाते थे, बिल्कुल वैसे वैसे ही, ठीक है, जैसे इंडस वैली खिचड़ी, लाल चावल की खिचड़ी, केला और शहद के साथ मीठे चावल, स्लो कुक्ड व्हीट फ्लोर, रागी लड्डू, खट्टी दाल, बाटी चूरमा, कचरी की चटनी, हलवा, काला चना, ये सारे के सारे व्यंजन होंगे इस हेरिटेज वॉक के दौरान। हरियाणा स्वास्थ्य विभाग ने कोविड 19 संकट के दौरान उत्कृष्ट प्रदर्शन करने के लिए कौन सा पुरस्कार जीता है? तो हरियाणा ने एक अवार्ड जीता जिसका नाम है स्कोच गोल्ड अवार्ड। कोविड 19 के दौरान बेस्ट काम करने के लिए जो है ये अवार्ड मिला है हरियाणा को। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये वाला भी। हरियाणा में अब आरटीपीसीआर कोरोना टेस्ट कितने रुपए का हो गया? तो हरियाणा में आरटीपीसीआर 1200 रुपए से घट के जो है 900 रुपए का हो गया और एंटीजन जो है वो 600 रुपए से घट के 500 रुपए का हो गया, ठीक है। तो ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। कुरुक्षेत्र की किस बेटी को अमेरिका के महिला क्लब द्वारा अंतर्राष्ट्रीय बालिका एक्सीलेंस अवार्ड 2020 से सम्मानित किया? तो ये सम्मानित किया है रिया को। क्यों? क्योंकि इनकी आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी नहीं है। आर्थिक स्थिति इतनी अच्छी ना होने के बावजूद भी इन्होंने लगातार पढ़ाई की है और दूसरी बात सामाजिक कार्यों में भी योगदान दिया, अपने से छोटे बच्चों को पढ़ाया भी, इस वजह से इनको ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है, ठीक है। तो चलिए मेरे प्यारे बच्चों, इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। अक्टूबर महीने के पूरे करंट अफेयर 111 मैंने आपको पढ़ा दिए। उम्मीद है कि आपको ये लेक्चर पसंद आया, आपकी रिवीजन हुई, आपके स्कोर कितना रहा, आपके कितने नंबर बने, आप मुझे कमेंट में वो भी लिख के बताइएगा। दोस्तों तक प्लीज इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा। आप सभी को मेरी तरफ से राधे राधे, ठीक है। कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से मैं आज जो है फेस वाली वीडियो नहीं बना पाया, तो मुझे आप माफ कर दीजिएगा। धन्यवाद। हंसते रहना, मुस्कुराते रहना, ठीक है।